हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी लोगों का teaching pariksha के आज के इस वीडियो सेशन में, जहां हम लोग साइंस की मिनी मैराथन आज भी फिर से करने वाले हैं। आप लोगों को बहुत मजा आने वाला आज के साइंस के मैराथन में, क्योंकि जैसे कि आपकी डिमांड थी कि भाई टीआरई 2.0 के भी क्वेश्चंस लीजिए, 1.0 के भी क्वेश्चंस लीजिए, और सारे ही क्वेश्चंस हम लोग आज की इस सेशन में हम लोग करने वाले हैं। तो आई होप आप सभी लोगों को मजा आने वाला है। जल्दी जल्दी सेशन को लाइक कर दीजिए, teaching pariksha चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और ये वीडियो सभी अपने फ्रेंड्स के साथ आप शेयर कर दीजिए ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग जो है हमारे साथ जुड़ सके। वेरी गुड मॉर्निंग आप सभी को, जो भी लोग गुड मॉर्निंग गुड आफ्टरनून कर रहे हैं, very good morning and good afternoon. आज थोड़ा मेरी तबीयत ठीक नहीं है, बट फिर भी मैं आप लोगों के लिए आया हूँ कि आपकी साइंस की मैराथन जो है क्लासेस होनी चाहिए करके। आप मेरे आवाज़ से भी जज कर सकते हो। जल्दी जल्दी से बता दीजिए क्या मेरा वॉइस प्रॉपर है और मेरी ऑडियो वीडियो क्लियर है। तो शुरुआत करते हैं हम लोग मोटिवेशनल कोट के साथ में। बहुत देर हो गई खुशबू जी, सॉरी बहुत देर हो गई, बट मेरी तबीयत ठीक नहीं थी इसी वजह से। चलिए तो सबसे पहले मोटिवेशनल कोट के साथ शुरुआत करेंगे हम लोग। The many of life failure are people who did not realise कि भाई क्या realise how close they were to success when they gave up. बहुत से लोग जिंदगी में बस यही जो है ना रिग्रेट रखते कि भाई मैं कर नहीं पाया, कर नहीं पाया, जबकि वो सिर्फ एक स्टेप, एक कदम अगर और ले लेते तो वो शायद आज अपनी मंजिल की ओर होते। तो इसी तरह आपको भी जो है धीरे धीरे मेहनत करते रहना है, आगे बढ़ते रहना है, और जब तक आपकी सफलता आपके पास नहीं आती है तब तक आपको करते ही रहना है मेहनत, कोशिश। चलिए शुरुआत करेंगे हम लोग टीआरई 1.0 के क्वेश्चन के साथ में। बहुत सारे साइंस के क्वेश्चन से हम लोग करने वाले हैं। Which of the following is an acid base indicator, ये जो क्वेश्चन है हम लोग कर कर रहे थे, बट ये कुछ पावर कट की वजह से नहीं हो पाया। तो मुझे बताइए इसका क्या करेक्ट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन सा जो है अम्ल क्षार का संकेतक है? सिरका है, हल्दी है, खाने वाला सोडा है, या एक से अधिक या उपयुक्त में से कोई भी नहीं? सभी के आंसर्स मुझे कमेंट बॉक्स में चाहिए, सभी लोग कमेंट करेंगे। जल्दी जल्दी से कमेंट बॉक्स में मुझे आंसर्स करके बताइए कि क्या सही आंसर है। पीआरटी भी है, सारे मिक्स करवा रहा हूं ताकि आप कॉन्फिडेंट रहो। टीआरई 1.0, 2.0, 6 to 8, 9, 10 सारे कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। जल्दी जल्दी से सभी के कमेंट्स आते रहने चाहिए, जल्दी जल्दी कमेंट करते रहो। और लाइक्स का जो टारगेट है हमारा 500 लाइक का आज हमारा टारगेट है, जल्दी जल्दी से सभी को पूरा करना है। चलिए बहुत बढ़िया, सब लोग जो है आंसर बी दे रहे हैं। आरती जी, उमा जी, एमडी फैज, मोटिवेशनल, सारे के सारे आंसर्स बी। जी हाँ बी। अब बताइए सिरका क्यों नहीं हो सकता? सिरका, सिरका जो कि आपका विनेगर कहलाता है, विनेगर जो कि हम लोग यूज करते हैं केक वगैरह बनाने में, बहुत सी चीजों में, चाउमीन वगैरह जिसको पसंद है, C H three C O H इसका जो है केमिकल रासायनिक फॉर्मूला है, ठीक है। ये नहीं हो सकते क्योंकि ये एक एसिड है, सिरका एक जो है वो एसिड है, आपका अम्ल होता है। हल्दी, हल्दी जो है आपका बेसिकली संकेतक है, संकेतक यानी कि इंडिकेटर है, हल्दी जो है आपका टर्मरिक जो है आपका इसका करेक्ट आंसर है, क्योंकि ये एक संकेतक है। अगर मैं खाने वाला सोडा की बात करूं तो केक वगैरह जो बनाते हैं, खाने वाला सोडा मतलब बेकिंग सोडा होता है, बेकिंग सोडा जो केक वगैरह में हम लोग यूज करते हैं, तो ये भी नहीं है क्योंकि ये एक क्षार है, यानी कि आपका एक ये बेस है। तो आपका जो करेक्ट आंसर है वो है हल्दी, जो कि हम लोग इंडिकेटर यानी कि सूचक के तौर पे इस्तेमाल करते हैं और ये एक प्राकृतिक इंडिकेटर है। चलिए देख भी लेते हैं इंडिकेटर्स आखिरकार क्या होते हैं, सूचक क्या होते हैं। ऐसे पदार्थ, ऐसे वस्तु जो क्या करते हैं, अपना कलर बदलते हैं, अपना रंग बदलते हैं। जैसे कुछ लोग अपना रंग बदलते हैं अलग अलग माहौल में, वैसे ये जो है इंडिकेटर्स भी अपना रंग बदलते हैं। पदार्थ को बताने के लिए कोई अम्लीय है, एसिडिक है या फिर वो बेसिक है, ये बताने के लिए वो अपना रंग बदलते हैं। नेचुरल इंडिकेटर्स होते हैं, कुछ कुछ इंडिकेटर्स होते हैं प्राकृतिक संकेतक, कुछ होते हैं कृत्रिम संकेतक। तो प्राकृतिक क्या होंगे, जो नेचर में हमें इजीली मिल जाएंगे, हमारे प्रकृति में आसानी से मिल जाते हैं। जैसे कि टर्मरिक पाउडर हो गया आपका, लिटमस जो कि लाइकेन नाम के प्लांट से बनता है, लाइकेन नाम के प्लांट से बनता है। चाइना रोज पेटल आपने देखा होगा आपके आस पड़ोस में होता है चाइना रोज पेटल, ठीक है, उसके जो गुड़हल के पौधे होते हैं, पंखुड़िया, उसका इस्तेमाल करते हैं। और साथ ही अगर मैं बात करूं सिंथेटिक इंडिकेटर्स की, यानी कि जो लेबोरेटरी में बनाए जाते हैं, ये फिनोफ्थेलिन होता है आपका, मिथाइल ऑरेंज जो है वो भी एक आपका सिंथेटिक इंडिकेटर है। सभी लोगों को समझ में आ रहा है? सभी लोग मुझे कमेंट करके बताएंगे क्या सभी को समझ आ रहा है? चलिए बहुत बढ़िया, सभी के कमेंट रुकने नहीं चाहिए, सभी कंटिन्यूअस कमेंट रहेंगे, जिसकी भी आंसर गलत होगा वो फिर भी कमेंट करेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, जो कि BPSC TRE 2.0 science का नाइन्थ और टेंथ का क्वेश्चन है। अभी जो पेपर हुआ था आपका उसका क्वेश्चन है। बताइए which one of the following mammals lays egg, मतलब कि ऐसी कौन सी जो है स्तनधारी जो है वो अंडे देता है। बताइए ऐसा कौन सा स्तनधारी जानवर है जो अंडे देता है? भाई echidna, kangaroo, loris, more than one of the above या नन ऑफ the above. बताइए इसका क्या करेक्ट आंसर है, ऐसा कौन सा जो स्तनधारी मैमल है जो अंडा देता है? बताइए जल्दी जल्दी से कमेंट करके मुझे आंसर्स चाहिए सभी के। और लाइक्स कम है भाई, 500 लाइक हमें पूरे करने, 468 हमारे पास लाइव बच्चे हैं और सिर्फ और सिर्फ सेवन टू सेवेंटी टू लाइक्स है हमारे पास में। जल्दी से लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कितने क्वेश्चंस पढ़ाएंगे, बहुत सारे क्वेश्चंस है, पहले इसे पूरा करते। बताइए नाइन टेन टेन का क्वेश्चन है। ए ए ए सभी के जो आंसर्स दिख रहे हैं, पूजा जी, ज्योति जी, नेहा जी, प्रिया जी, प्रीति जी, जी हाँ आपका भी आंसर ए है, बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो जी एचिनाडा जो है ना आपका, एचिंडा जो होता है ये बेसिकली एक मैमल है जो अंडे देता है। स्तनधारी तो वैसे अंडे देते नहीं है, बट ये कुछ दो जो है ऐसे जानवर होते हैं जो अंडे देते। देख लेते एक बार, मतलब अंडे देने वाले कौन से कौन से पक्षी, सारे आपके पक्षी है जो अंडे देते हैं, ठीक है। आपके रेप्टाइल जो होते हैं जैसे सांप है, लिजार्ड है, वो सारे जो है आपके अंडे देते हैं। एम्फीबियन जो पानी के अंदर भी रहते हैं और जमीन पे भी रहते हैं। अभयचर, उभयचर जिसे कहा जाता है, फॉक्स है, टोड्स है। उसके बाद में आपके जो ज्यादातर इंसेक्ट्स है वो भी जो है अंडे देते हैं, मॉस्किटो देते हैं, आपकी जो मॉस्किटो है या फिर एंट वगैरह जो चींटियां वगैरह होती है। अब नॉन लेइंग जो होते हैं, जो अंडे नहीं देते, आपको पता है इंसान है, ठीक है, मैमल्स जो भी होते हैं, ठीक है, स्तनधारी जो भी होते हैं वो अंडे नहीं देते, जैसे कि डॉग्स है, कुत्ते होते हैं, बिल्लियां होती है, वेल्स होते हैं, डॉल्फिन्स होते हैं, ह्यूमंस होते हैं, एलिफेंट्स होते हैं, वो सीधा बेबी प्रोड्यूस करते हैं कुछ महीने बाद, ठीक है। तो ये जो है पूरा मछली वगैरह भी जो है आपके जो है अंडे देती है, ठीक है, अंडे देती है। तो I hope आपको समझ में आया होगा। इसके बाद जो एचिनाडाज है, ठीक है, एचिंडाज जो है वो वो अंडे देता है ये, और प्लेट प्लेटिपस, ये जो दो दो तरीके के जो आपके जानवर है वो क्या करते हैं, अंडे देते हैं, पर ये स्तनधारी है, ये चीज आपको ध्यान रखना है। क्लियर है ये पॉइंट सभी को? जल्दी जल्दी से लाइक भी कर देंगे सेशन को। अब हम बढ़ते हैं आगे अगले क्वेश्चन की ओर। BPSC TRE 1.0 का ये क्वेश्चन है, पूछा हुआ है कि भाई पारितंत्र में ऊर्जा का प्रवाह डैश होता है, बताइए भाई। पारितंत्र मतलब इकोसिस्टम जो है आपका, इकोसिस्टम की प्रोड्यूसर्स है, फिर उसके बाद में प्राइमरी जो है कंज्यूमर्स है, मल्टी डायरेक्शनल होता है, यूनी डायरेक्शनल होता है, ट्राई डायरेक्शनल होता है, या एक से अधिक या कोई भी नहीं। जल्दी से कमेंट करके सभी के आंसर चाहिए मुझे कमेंट बॉक्स में कि भाई पारितंत्र में ऊर्जा का प्रवाह कैसा होता है। सबसे पहले पेड़ पौधों को जो है प्राइमरी कंज्यूमर्स खाते हैं, चूहे खाते हैं या फिर खरगोश खाते हैं। खरगोश को कौन खाएगा? हिरन खाएगा, हिरन खाएगा, या फिर उसके बाद और कौन किसको खाता है? क्या शेर, शेर आपका घास खाता है क्या? रिवर्स डायरेक्शन में होता है कभी? जल्दी से कमेंट करके सभी लोग बताएंगे मुझे। चैट रेट कम नहीं होना चाहिए, सभी के चैट्स में आंसर आते रहना चाहिए और लाइक्स भी बढ़ाते रहिए सभी लोग, शेयर भी करेंगे और Teaching Pariksha चैनल को सब्सक्राइब भी करेंगे। जी हाँ, देखिए बी बी जो लोग आंसर बी दे रहे हैं, एक देशीय, ठीक है, एक दिशा, एक दिशा में जो होता है यूनी डायरेक्शनल जो प्रोसेस होती है, जी हाँ ये करेक्ट आंसर है। क्यों? अब इसका रीजन भी देख लेते हैं। देखिए आप जब भी देखेंगे जो भी प्रोड्यूसर्स होते हैं, जो भी प्रोड्यूसर्स मतलब जो खाना बनाते हैं, उत्पादक होते हैं, जैसे झाड़ पेड़ पौधे, उनको जो है बकरियां वगैरह जो होते हैं, झाड़ पेड़ पौधे खाने वाले जो होते हैं, वेजिटेरियन प्लांट एनिमल्स हमारे जो है वो उसको खाते हैं, उसको जो है शेर वगैरह खाता है, शेर खाएगा आपका, चीता खाएगा, सारे जो जानवर है कार्निवोरस जो होते हैं वो खाएंगे, ठीक है। तो ये पूरा एक डायरेक्शन के अंदर होता है, ऐसा नहीं है कि जो ऊपर वाले, जैसे शेर जो है घास को नहीं खाएगा कभी भी, ठीक है, शेर किसको खाएगा? हिरन को खाएगा, नीचे डायरेक्शन को नहीं खाता है। घास जो है ऊपर ये ये खाएंगे, खरगोश खाएगा, खरगोश को ये ऊपर वाला जानवर खाएगा, ऊपर वाले को और ऊपर वाला खाएगा। तो ऐसे इस तरीके से यूनी डायरेक्शनल मतलब एक ही डायरेक्शन में जो है ये पूरा प्रोसेस होता है, एक दिशिक होता है। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये भी BPSC TRE 2.0 में साइंस में पूछा जा चुका क्वेश्चन है। आप लोगों के पीआरटी में पूछा था कि which one of the following is suitable for alcoholic beverages. भाई निम्नलिखित में से कौन सा जो है अल्कोहल के लिए पेय के लिए उपयुक्त है? मतलब कि जो लोग शराब पीते हैं तो शराब पीते हैं तो उसके अंदर कुछ ना कुछ इसमें से कोई कंटेंट है वो उसमें डला हुआ होता है, उसी से शराब बनी जाती है। मिथेनॉल होता है, हेक्सेनॉल होता है, इथेनॉल होता है, या फिर more than one of the above, या फिर कोई भी नहीं ऊपर में से। बताइए। अक्सर बहुत से लोग जो है आपने देखा होगा शराब पीते हैं बहुत, कुछ लोग एंजॉयमेंट के लिए पीते हैं, कुछ लोग बहुत ज्यादा पीते हैं। तो ये पहले बात तो शराब पीना बहुत गलत है, पीना नहीं चाहिए, बट अगर कुछ लिमिट में अगर आप लोग लेते हो और आप लोग तमाशे नहीं करते हो तो ठीक है। चलिए बताइए सभी लोग कमेंट करके आंसर मुझे, क्या इसका करेक्ट आंसर है। बहुत से बच्चे जो है सोनू जी, अलका जी, राजू जी, बहुत बढ़िया। सी आंसर दे रहे हैं, इथेनॉल बोल रहे हैं, मिथेनॉल कौन बोल रहा है, एक्सेनॉल कौन बोल रहा है, ये भी मुझे बताइए जल्दी जल्दी कमेंट करके। कमेंट रेट कम नहीं होना चाहिए, सभी लोगों को जो है आंसर कमेंट बॉक्स में देना ही है। चलिए बहुत बढ़िया, चलिए देखते हैं इसका क्या करेक्ट आंसर है। आपका जो इथेनॉल है, इथेनॉल जो होता है आपका अल्कोहल बनाने के लिए इस्तेमाल में होता है। अल्कोहल प्राइमरीली इसी से बनता है, ठीक है। फर्मेंटेशन की एक प्रक्रिया होती है, किण्वन की प्रक्रिया होती है, जिसमें यीस्ट का इस्तेमाल, खमीर का इस्तेमाल किया जाता है, जिससे जो है आपकी शराब बनती है। अगर मैं मेथनॉल की बात करूं, मेथनॉल क्या करता है, वो बहुत ही ज्यादा टॉक्सिक होता है, बहुत ही ज्यादा टॉक्सिक है, सीवियर हेल्थ आपको जो है आपकी डेथ हो सकती है उसको अगर आप कंज्यूम करते हो। उसी तरह जो हेक्सेनॉल होता है वो क्या होता है, प्लांट्स और फ्रूट्स के अंदर पाया जाता है, ठीक है। प्लांट्स और आपके जो फ्रूट्स होते हैं ना, पौधे के अंदर और फलों के अंदर पाया जाता है इथेनॉल आपका। तो ये आपका जो करेक्ट आंसर है वो है आपका इथेनॉल, जिससे शराब बनाई जाती है। हेक्सेनॉल भी नहीं है, मिथेनॉल भी नहीं है। इथेनॉल आजकल आपको पता है बायोफ्यूल, आपने देखा होगा बायोफ्यूल, बायोफ्यूल जो आजकल हम लोग जो यूज करते हैं हमारी गाड़ियों में, आजकल हमारा पेट्रोल डीजल कम हो गया है तो उसकी वजह से क्या करता है, बायोफ्यूल्स की तरफ जाते हैं। तो पेट्रोल में कुछ मात्रा जो है इथेनॉल का जो यूज किया जाता है ताकि एफिशिएंसी बढ़े हमारी। क्लियर है ये पॉइंट? चलिए, ये रहे पूरे अल्कोहल और उनके सूत्र, अल्कोहल और उनके पूरे सूत्र जो है हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि भाई उनका क्या केमिकल फॉर्मूला है। मिथेनॉल जो है C H three O H, हमेशा याद रखना C H three O H जहां जुड़ गया मतलब ये अल्कोहल है, ओ एच जहां पीछे जुड़ गया इसका मतलब वो अल्कोहल वाली पूरी फैमिली को बिलोंग करता है। अब इथेनॉल है मतलब दो हो गया, तो दो बार C H three C H three आ गया एक बार, और ये दूसरी बार C H three C H two आ गया। फिर उसके बाद प्रोपेनॉल है तो यहाँ पे तीन बार आएगा, C H three C H two C H two आ गया। बुटेनॉल है फोर बार, चार बार आएगा, वैसे ही पांच बार यहाँ पे पेंटेनॉल और हेक्सेनॉल पे आएगा। क्लियर है सभी को? कमेंट करके बताएंगे। क्लियर है आप सभी को? जी हाँ, आप सभी को प्लेलिस्ट भी जरूर मिल जाएगी, मेरी भी जो है पूरे क्वेश्चंस और जो भी पूरे मेरे वीडियोस है उसकी प्लेलिस्ट भी आपको जरूर मिलेगी। लाइक्स केवल और केवल 395 है, आपको लाइक्स भी बढ़ाने हैं, जल्दी जल्दी से आप लोग लाइक बढ़ाएंगे, 500 का टारगेट पूरा करना है। अब एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जहां पे बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि अल्कोहल जब बनाया जाता है तो किस प्रक्रिया से बनाया जाता है, तो ये जो फर्मेंटेशन की प्रक्रिया होती है, जो किण्वन वाली प्रक्रिया होती है, जो किण्वन होता है जिसमें कि खमीर का इस्तेमाल करते, यीस्ट का इस्तेमाल करते, इसकी खोज किसने की थी? लुईस पाश्चर ने की थी। लुईस पाश्चर बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा जाता है, ठीक है। 1857, 1857 में इन्होंने इसकी खोज की थी। उसके बाद अब ये कैसे बनाया कैसे जाता है, ये पूरी प्रक्रिया क्या है, ये इस एक स्लाइड से समझ लेते हैं। जो भी आपके अंगूर है, जो भी आपके फ्रूट्स है, बेसिकली जो भी आपके फ्रूट्स फल है, उसका जो है रस निकाला जाता है, या फिर आपका बाजरा वगैरह जो होता है, या फिर जो भी हमारे वीट्स वगैरह जो होते हैं, ठीक है, जौवरी वगैरह जो भी हमारे अनाज होते हैं, उसका जो है जूस निकाला जाता है।
और उस जूस का जो कार्बोहाइड्रेट होता है वो शुगर्स वगैरह जो होते हैं पूरे, कार्बोहाइड्रेट मतलब शुगर समझ लो उसको, शुगर और उसके अंदर यीस्ट यानी कि आपका खमीर डाला जाता है। और यहाँ पे ऑक्सीजन जो होता है, ऑक्सीजन की कमी में, मतलब एक पैक बॉक्स में ये लोग क्या करते हैं उसको डाल के रखते हैं जिसमें ऑक्सीजन नहीं होता है, तो जाके क्या होता है कार्बन डाइऑक्साइड और अल्कोहल आपका जो है ना शराब बनती है। ये पूरी प्रक्रिया आपकी फर्मेंटेशन की। I hope आपको क्लियर है ये पॉइंट, I hope आपको क्लियर है। सभी लोग मुझे कमेंट करके बता देंगे और एक बार लुइस पाश्चर का नाम ले, लिख लेंगे कमेंट बॉक्स में भाई कि लुइस पाश्चर ने जो है फर्मेंटेशन की प्रक्रिया जो है इसका खोज किया था। क्लियर है ये सभी को? चलिए बहुत बढ़िया, जल्दी जल्दी से लाइक करते रहिए, 500 लाइक के बहुत करीब है हम लोग। आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। बताइए मेथा जो आपका मेथामोग्लोबिनामिया जो है is caused by the drinking of water contaminated with, भाई पानी जो कंटेमिनेटेड होता है, ठीक है, ऐसा कौन सा जो है, अब ये जो बीमारी है मिथामोग्लोबिनेमिया, ये पानी के कंटेमिनेशन की वजह से होता है, दूषित पानी की वजह से होता है। तो ये इसमें क्या मिलावट होती है? नाइट्रेट होता है, कैडमियम होता है, फॉस्फेट होता है, या एक से अधिक या एक से कोई भी नहीं ऊपर में से। जल्दी से सभी लोगों के आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में चाहिए। जल्दी जल्दी से लाइक बढ़ाते रहिए और जितने लोगों को शेयर कर सकते हैं शेयर कीजिए इस सेशन को। जल्दी से आंसर सभी के चाहिए मुझे। बहुत बढ़िया, पूजा जी, हेमा जी, सभी के आंसर्स मुझे बी बी दिखाई दे रहे हैं। कैडमियम बोल रहे हैं कुछ लोग, कुछ लोग बोल रहे हैं ए बोल रहे हैं, बहुत से लोग बी बोल रहे हैं। आंसर जल्दी से मुझे कमेंट बॉक्स में करके बताइए कि क्या इसका करेक्ट आंसर है। जल्दी जल्दी से सभी के आंसर्स मुझे कमेंट में चाहिए। बहुत बढ़िया, चलिए तो आपका जो ये पूरा डिसीज होता है, ठीक है, तो ये किसकी वजह से होता है? आपका जो नाइट्रेट्स होते हैं, ठीक है, जो आपके नाइट्रेट होते हैं, ब्लू बेबी सिंड्रोम के बारे में भी हमने डिस्कस किया था कि ब्लू बेबी सिंड्रोम होता है, ब्लू बेबी सिंड्रोम, तो ये जो है आपके नाइट्रेट्स की वजह से होता है और मेथेमोग्लोबिनेमिया को ही ब्लू बेबी सिंड्रोम भी कहा जाता है। ये चीज आपको ध्यान रखना है। क्लियर है सभी को? क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट नेक्स्ट स्लाइड की ओर। चिकन पॉक्स जो होता है वो किसकी वजह से होता है? चेचक जो होता है वो किसकी वजह से होता है? वायरस, विषाणु की वजह से होता है, कवक की वजह से होता है, प्रोटोजोआ या फिर जीवाणु। बताइए इसका सही आंसर कमेंट करके बताइए। ये सारे के सारे सूक्ष्म जीव है, यानी कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म, जिन्हें हम अपनी खुली आंखों से नहीं देख सकते, हमें माइक्रोस्कोप का इस्तेमाल करना पड़ता है। इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप हो या फिर जो भी आप माइक्रोस्कोप यूज करोगे उसी से वो दिखेंगे। चिकन पॉक्स आपने अक्सर देखा होगा, बच्चों को होता है चिकन पॉक्स हो जाता है, फोड़े फोड़े होते हैं, तो वो किससे जो है किसकी वजह से होता है?
बताइए चेचक किसकी वजह से होता है? जल्दी से कमेंट करके सभी के आंसर चाहिए मुझे, कमेंट बॉक्स में सभी के आंसर्स आते रहना चाहिए, चैट रेट हमेशा हाई रहना चाहिए। चलिए बहुत बढ़िया, सब लोग बोल रहे हैं वायरस विषाणु की वजह से होता है। जी हाँ, वायरस की वजह से ही होता है ये चिकन पॉक्स जो है आपका, देख लीजिए। टीबी जो होता है आपका बैक्टीरिया की वजह से होता है, मीसल्स जो होता है आपका, ठीक है, खसरा जो होता है वो किसकी वजह से होता है? वायरस की वजह से होता है। चिकन पॉक्स वायरस की वजह से होता है, और पोलियो भी जो है वायरस की वजह से होता है, जिसमें आपकी जो है पैर वगैरह सही से नहीं चल पाते बहुत से लोग, दो बूंद जिंदगी की अगर नहीं लेते। कोलेरा टाइफाइड की बात करूं तो बैक्टीरिया है, हेपेटाइटिस बी भी एक वायरस की वजह से होता है, मलेरिया जो है ये प्रोटोजोआ की वजह से होता है, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। मलेरिया वायरस की वजह से नहीं होता, ये प्रोटोजोआ की वजह से होता है। कोरोना वायरस की बात करूं तो वो भी जो है एक वायरस है, डेंगू भी एक वायरस की वजह से होता है। क्लियर है पॉइंट ये? चलिए आगे बढ़ते हैं। ये पूरा जो है एक बैक्टीरिया के ऊपर जो ट्यूबरकुलोसिस, कोलेरा, टाइफाइड और उसके बाद में वायरस की वजह से measles, dengue, chicken pox, polio, hepatitis B, और साथ अगर बात करें प्रोटोजोआ से तो मलेरिया और स्लीपिंग सिकनेस होता है। ये इंपॉर्टेंट स्लाइड है, इसका भी स्क्रीनशॉट आप लोग ले लीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर मच्छर की बात करूं, एक मच्छर जो आपको बहुत परेशान करता है, आपके पीछे इतनी सारी बीमारियां लगा देता है, मेन मच्छर कौन सा होता है? मादा जो मच्छर होती है, मादा मच्छर मतलब फीमेल, मादा मच्छर यानी कि फीमेल जो मच्छर होती है उसी की वजह से जो है आपको बीमारी होती है, मच्छर से जो फैलने वाले डिसीज है। अभी अगर फीमेल एनोफिलिस है तो मलेरिया होगा, या फिर हो सकता है हाथी पाव हो जाए आपको, लिम्फेटिक फिलारियासिस हो जाए। एडिस मॉस्किटो अगर है आपका, ठीक है, तो उससे डेंगू फीवर होता है, डेंगू होता है, जीका वायरस होता है, चिकनगुनिया हो जाता है। इसके बाद अगर मैं क्यूलेक्स मॉस्किटो की बात करूं तो येलो फीवर होता है, वेस्ट नाइल रिवर वायरस होता है, और जापानीज जो एंसेफेलाइटिस होता है, ये नाम की डिसीजेस आपके मच्छरों के काटने की वजह से होती है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, कल भी हमने देखा था और आज भी मैं एक इंपॉर्टेंट टेबल आपके लिए बना के लाया हूं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। ये जो मिथेमाग्लोबिनिया की हमने बात किया था वो किसकी वजह से होता है? ये ब्लू बेबी सिंड्रोम होता है, ब्लू बेबी सिंड्रोम होता है और ये नाइट्रेट की वजह से होता है, ये हमने डिस्कस किया था, नाइट्रेट की वजह से ये होता है। और मर्क्यूरी की वजह से अगर बात करूं, मिनीमाता डिसीज, कैडमियम की वजह से इटाई इटाई और लीड की वजह से एनीमिया होता है। क्लियर है पॉइंट सभी को? चलिए, पानी की मात्रा में बहुत कम मात्रा में होना चाहिए, पानी में अगर उपस्थित है तो बहुत कम मात्रा में कैडमियम भी होना चाहिए। चलिए बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। टीआरई 1.0 का ये क्वेश्चन है, which one of the following organisms, भाई निम्नलिखित में से कौन से जो जीव है क्लोरोफिल की उपस्थिति उपस्थिति में, क्लोरोफिल की उपस्थिति में सूर्य के प्रकाश का उपयोग कर अकार्बनिक पदार्थ, अकार्बनिक पदार्थ को कार्बनिक यौगिक में परिवर्तित करते हैं। अकार्बनिक पदार्थ को कार्बनिक यौगिक में परिवर्तित करते हैं। आपको इसका आंसर देना है। स्वपोषी जो है आपके ऑटोट्रॉप्स, सर्टेन बैक्टीरिया, एनिमल्स या फिर एक से अधिक या फिर कोई भी नहीं। टीआरई 1.0 का पूछा हुआ क्वेश्चन है आपका पीआरटी में। बताइए सभी लोग, सेवन फेज का क्वेश्चन नहीं है, सभी के आंसर्स आते रहने चाहिए। और ये बहुत बढ़िया, हमारे 500 लाइक्स हो चुके हैं। अब हमारा टारगेट है कि हम लोग 600 लाइक पूरे करें। जल्दी से 754 लाइव बच्चे बैठे हुए, बट हमारे पास सिर्फ 500 है, तो जल्दी से सभी लोग लाइक करेंगे, कमेंट भी करेंगे और शेयर भी करेंगे। बताइए सभी के आंसर्स मुझे चाहिए। बहुत लोग, ये कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है, बहुत बच्चे बता रहे हैं कि ए है, कुछ लोग बोल रहे हैं बी है, कुछ लोग बोल रहे हैं सी है।
ठीक है, तो अब बताइए ये कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है, अगर आपने इसका सही से आंसर दे दिया तो मैं समझूँगा कि भाई चलो आपको पता है करके, कोई बात नहीं, जिसका भी गलत हो रहा है। देखिए इसमें पूछा गया है कि इनऑर्गेनिक सब्सटेंस जो होते हैं, ठीक है, अकार्बनिक पदार्थों को कार्बनिक में बदलना है, मतलब कि जो नॉन लिविंग्स है उनको लिविंग कार्बनिक यौगिक में बदलना है। तो देखो सबसे पहले क्या होता है, स्वपोषी जो होते हैं, इनकी अगर मैं बात करूँ, जैसे कि हमारे पेड़ पौधे होते हैं, वो क्या करते हैं, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया से खाना बनाते हैं, यानी कि ग्लूकोज बनाते हैं, ऑक्सीजन बनाते हैं, ग्लूकोज प्लस ऑक्सीजन बनाते हैं, ठीक है, ये करते हैं। कुछ तरीके के जो जीवाणु होते हैं, कुछ तरीके के जीवाणु जो होते हैं क्लोरोफिल की मदद से, साइनोबैक्टीरिया होता है एक स्पेसिफिकली, वो क्या करता है कि क्लोरोफिल यानी कि आपका जो क्लोरोफिल की वजह से मदद से वो भी यही प्रक्रिया करता है। इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस जो होते हैं, जैसे कि नाइट्रोजन फिक्सेशन की प्रक्रिया है, साइनोबैक्टीरिया वगैरह जो होता है, वो क्या करेगा आपका राइजोबियम बैक्टीरिया वगैरह जो है वो इसको कन्वर्ट करते हैं ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस में। तो मतलब ए और बी दोनों भी सही है। जंतु जो है वो क्या करते हैं, बना हुआ प्रोड्यूसर्स नहीं होते, वो खुद का खाना खुद नहीं बनाते, वो क्या करते हैं, जैसे पेड़ पौधे खाएँगे, जानवर खाएँगे, तो ये नहीं हो सकता। तो इसका मतलब ए और बी अगर दोनों सही है तो मतलब एक से अधिक जो है ये इसका करेक्ट आंसर होना चाहिए, उपयुक्त में से एक से अधिक जो है ये इसका सही आंसर है, तो डी है। ये कंफ्यूजिंग क्वेश्चन था, मुझे पता था बहुत लोग कंफ्यूज हो जाएँगे इसमें, तो जिन जिनका आंसर गलत था सभी को अभी सही आंसर करना है। क्लियर है ये पॉइंट सभी को? चैट रेट कम नहीं होना चाहिए और लाइक्स भी बढ़ते रहना चाहिए। 600 लाइक्स के बहुत करीब है हम लोग। देखिए ग्रीन प्लांट और सर्टेन बैक्टीरिया जो होते हैं वो प्रोड्यूसर्स होते हैं, यानी कि भाई हरित शैवाल जैसे है आपका, ठीक है, हरे नीले पौधे जो होते हैं वो क्या होते हैं, उत्पादक कहलाते हैं। उत्पादक क्योंकि स्वयं का खाना वो स्वयं का बनाते हैं। शुगर और जो स्टार्च होता है ये इसमें कन्वर्ट करते हैं ऑर्गेनिक, मतलब जो हमारे शरीर में ऊर्जा के लिए जरूरी होता है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा जो है पारिस्थितिक जो तंत्र में गैसीय व भूसायनिक चक्र नहीं है, बताइए। इसमें से केमिकल, बायोकेमिकल साइकिल इकोसिस्टम में नहीं है, नॉट पूछा हुआ है यहाँ पे। देखिए यहाँ पे भी हाईलाइट करके रखा हुआ है not, which one of the following is not a gaseous biochemical cycle in ecosystem. अलग अलग तरीके की साइकिल होती है, आपने देखा है कि जल चक्र होता है, अलग अलग नाइट्रोजन फिक्सेशन की चक्रिया चक्र हमने देखा है। देखिए फास्फोरस चक्र है, ऑक्सीजन चक्र है, नाइट्रोजन चक्र है, या फिर एक से अधिक या उपयुक्त में से कोई नहीं। बताइए क्या इसका करेक्ट आंसर है? सभी के आंसर्स मुझे कमेंट बॉक्स में चाहिए कि कौन सी जो है आपकी यहाँ पे बायोकेमिकल साइकिल नहीं है। चलिए बताइए जल्दी से कमेंट करके, सभी के आंसर्स मुझे कमेंट बॉक्स में चाहिए। चलिए देख लेते हैं कौन से कौन से साइकिल्स होती है। सबसे पहले ऑक्सीजन साइकिल, आपने अक्सर देखा है कि भाई क्या होता है, ऑक्सीजन की एक साइकिल होती है, हम लोग सांस लेते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकलते हैं, झाड़ क्या करते हैं, पेड़ पौधे क्या करते हैं, ऑक्सीजन में कन्वर्ट करते हैं, और ये पूरी जो प्रक्रिया है रेस्पिरेशन करते हैं, श्वासन लेते हैं, ये पूरी ऑक्सीजन साइकिल है। उसके बाद आपने देखा होगा नाइट्रोजन की साइकिल जो होती है नेचर में, भाई हाँ नाइट्रोजन जो है पेड़ पौधे डायरेक्टली जो है अवशोषित नहीं कर सकते, तो राइजोबियम बैक्टीरिया जो है उसमें मदद करते हैं और वो क्या करते हैं, अमोनिया में कन्वर्ट कर देते हैं। अमोनिया में कन्वर्ट करते हैं तो क्या होता है कि झाड़ पेड़ पौधे जो है वो अपने लिए उपजाऊ जमीन में से जो अमोनिया चाहिए होता है ग्रोथ के लिए वो ले लेते हैं। तो इसमें जो बायोकेमिकल साइकिल्स होती है, आप ये देखिए, सबसे पहले गैसियस, दो तरीके की साइकिल होती है बायोकेमिकल साइकिल जो है, पहले गैसियस साइकिल, इसमें कार्बन साइकिल है, ऑक्सीजन साइकिल है, नाइट्रोजन साइकिल है, और हमारी जो वाटर साइकिल जल चक्र होता है जिसमें इवापोरेशन होता है, वाष्पन होता है, उसके बाद फिर से पानी से जो है इवापोरेट होने के बाद वाष्प से फिर से पानी बनता है, ये वाटर साइकिल। अब सेडिमेंटरी साइकिल में कौन से कौन से आता है, सल्फर वाली जो साइकिल होती है, फॉस्फोरस वाली जो साइकिल होती है, रॉक साइकिल जो होती है, ठीक है, ये भी जो है पूरी सेडिमेंटरी साइकिल कहलाती है। तो इसी वजह से जो है आपको ध्यान रखना है, यहाँ पे जो इसका करेक्ट आंसर है वो है आपका फॉस्फोरस चक्र जो है, ये एक बायोकेमिकल साइकिल नहीं है, बायोकेमिकल साइकिल नहीं कहलाती है, सेडिमेंटरी साइकिल कहलाती है। ये चीज ध्यान रखना है, सेडिमेंटरी आपकी जो है साइकिल कहलाती है, तलछटी चक्र कहलाता है। क्लियर है पॉइंट सभी को? सभी लोग मुझे कमेंट करके आंसर बता देंगे। सही है, सभी को समझ में आ रहा है? जिसका भी आंसर गलत था आप सभी लोग सही कमेंट करेंगे। बहुत बढ़िया, हम लोग हजार लाइक लाइफ के बहुत करीब है और हमारे 600 लाइक्स भी कंप्लीट हो चुकी है। जल्दी से अभी हम लोग 700 लाइक का टारगेट पूरा करते हैं अब, और अभी आगे करेंगे BPSC TRE 1.0 का और एक क्वेश्चन। बताइए, पीयूष ग्रंथि जो है आपकी, पीयूष ग्रंथि जो है यानी कि आपका जो है पिट्यूटरी ग्लैंड जो होती है, जो भाई मास्टर ग्लैंड होती है, पिट्यूटरी ग्लैंड मतलब मास्टर ऑफ मास्टर, सबसे बड़ा मास्टर जो है पिट्यूटरी ग्लैंड होती है आपकी। तो उसके अंदर उसका कार्य क्या है पूछा भाई, उसका काम क्या है बताओ, उसका काम क्या है? टू डेवलप सेक्स ऑर्गन्स, कि भाई पुरुषों में यौन अंगों का विकसित करना, या फिर to stimulate growth in all organs, कि भाई सभी अंगों, अंगों में जो है वृद्धि को प्रोत्साहित करना, या फिर शरीर में चीनी और नमक के स्तर को नियंत्रित करना, या एक से अधिक, या फिर कोई भी नहीं। बताइए इसका क्या करेक्ट आंसर है। पीयूष ग्रंथि के बारे में पूछा हुआ, ये BPSC का जो है बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पिट्यूटरी ग्लैंड के ऊपर, मास्टर ग्लैंड भी कहलाती है पिट्यूटरी ग्लैंड, याद रखना मास्टर ग्लैंड भी बोलते हैं इसे, क्योंकि ये सारे ग्लैंड्स को जो है ऑपरेट करती है, सभी का जो है मास्टर है, सभी को पापा वाली ग्लैंड है ये। क्लियर है पॉइंट? चलिए चलिए बहुत बढ़िया, सभी के आंसर जो है कुछ लोग बी बोल रहे, कुछ लोग डी बोल रहे, एक से अधिक, कुछ लोग बी, कुछ लोग डी। तो हम लोग जो है एक बार एनसीईआरटी के बेसिस पे यहाँ पे बहुत डाउट्स आए थे, हमने क्लियर प्रूफ भी बताया था, अब लोग हम लोग भी समझेंगे कि क्यों इसका क्या आंसर सही है। इसका जो आंसर है वो बी जो है सही आंसर है, ठीक है, बी जो है सही आंसर है, to stimulate growth in all organs, to stimulate growth in all organs. चलिए देख लेते हैं कि क्यों इसका आंसर बी है। चलिए देखिए, अब सबसे इंपॉर्टेंट ये आपका जो है ये BPSC जो बेसिकली एनसीईआरटी का जो है ये पूरा स्क्रीनशॉट है। तो BPSC ने क्या कहा हुआ है, देखिए पीयूष ग्रंथि जो होती है सभी अंगों में वृद्धि प्रेरित करता है, सभी अंगों में वृद्धि प्रेरित करता है। ये BPSC का एनसीईआरटी आप देख सकते हो, एनसीईआरटी का जो है to not to be reproduce लिखा है, ये एनसीईआरटी लिखा हुआ है, उन्होंने खुद ने कहा है, एनसीईआरटी को कोई झुटला नहीं सकता। इसका मतलब यहाँ पे जो क्वेश्चन था कि भाई पिट्यूटरी ग्लैंड जो है उसका क्या काम होता है, पिट्यूटरी ग्लैंड का काम है कि सभी अंगों में जो है वृद्धि, वृद्धि जो है प्रेरित करना, मतलब ग्रोथ करना, ठीक है, वृद्धि हार्मोन भी इसे कहा जाता है। और बाकी अगर हार्मोन की हम बात करें, जैसे pituitary gland stimulates growth in all organs है, बाद में थायराइड ग्लैंड रेगुलेट मेटाबॉलिज्म जो है, बा-, बाकी के जो पाचन प्रक्रिया है उसको पूरा कंट्रोल करती है। और उसके बाद इंसुलिन जो है, बहुत बार आपको पता है इंसुलिन रेगुलेट क्या करता है, ब्लड शुगर, आपके शरीर में कितनी शुगर है, आप बोलते हो ना कि भाई मुझे शुगर है, मैं ज्यादा कुछ खा, मीठा नहीं खा सकता, तो ये इंसुलिन की मात्रा जो आपके शरीर में कम उत्पन्न होने की वजह से आपको जो है शुगर हो जाता है। टेस्टोस्टेरोन की वजह से आपको पता है ग्रोथ हार्मोन्स है, डिफरेंट फीमेल ऑर्गन जो होते हैं, सेक्स ऑर्गन्स होते हैं, मेल सेक्स ऑर्गन्स होते हैं, उनके लिए जो है ये पूरा जो है इंपॉर्टेंट होता है। एड्रेनलिन ग्लैंड जो होती है वो आपको पता है कभी भी आपको अगर शॉक लगा तो एड्रेनलिन जो है रश हो जाता है अंदर में। तो ये सारे हार्मोन्स होते हैं, रिलीजिंग हार्मोन्स होते हैं, इंपॉर्टेंट वाले हैं सारे के सारे ही, आपको ध्यान रखना है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये BPSC सीडीओ 2016 में पूछा हुआ प्रश्न है। बताइए which radiation has the highest penetrating, मतलब भेदन शक्ति। अब भेदन शक्ति क्या होता है, किसी भी चीज को भेद के आगे निकल जाना। हो सकता है आपने कागज का, कागज का पूरा ऐसा कुछ अगर आपके सामने रखा हो, आप उसको तोड़ के आगे चले गए तो भेद कर चले गए। वैसे ही यहाँ पे भेदन शक्ति पूछी हुई है कि रेडिएशन की, भाई जो रेडिएशन होता है अल्फा रेडिएशन का सबसे ज्यादा होता है, बीटा का रेडिएशन का होता है, गामा रेडिएशन का होता है, या सभी का सेम होता है पेनिट्रेटिंग पावर। बताइए मुझे कमेंट करके सभी के सही आंसर चाहिए। बताइए क्या इसका करेक्ट आंसर है। बहुत ही करीब है, हम लोग हजार लाइव के 997 लोग अभी लाइव देख रहे हैं, सिर्फ 3 लोगों की जरूरत है हमें हजार पूरा करने के लिए। तो सभी लोग जो है शेयर कर देंगे और हमें हजार लाइव पूरे करने हैं। 646 लाइक्स हो चुके, लाइक्स भी बढ़ाइए, लाइक्स भी हम लोग हजार के करीबन करेंगे। जल्दी जल्दी से कमेंट भी करते रहेंगे और आंसर बताइए। कुछ लोग गामा बोल रहे हैं कि सबसे ज्यादा भेदन शक्ति जो है गामा की है, कुछ लोग बोल रहे हैं सी, कुछ लोग डी बोल रहे हैं। चलिए देख भी लेते हैं किसकी सबसे ज्यादा भेदन शक्ति। देखिए तीन प्रकार, जब भी रेडियो एक्टिव क्षय होता है, ठीक है, रेडियोधर्मी क्षय जो होता है उसमें तीन प्रकार के जो है पदार्थ यानी कि आपके कण निकलते हैं। सबसे पहले अल्फा होता है जो पॉजिटिव होता है, इसे ही हेलियम न्यूक्लियस कहा जाता है। बीटा यानी कि नेगेटिव, मतलब इलेक्ट्रॉन नेगेटिव होता है ये, ठीक है। और तीसरा होता है गामा, ठीक है, ये इसके ऊपर कोई भी आवेश नहीं होता, ये न्यूट्रल होता है, ये न्यूट्रल होता है और ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक होता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स होती है ये, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स, विद्युत चुंबकीय जो वेव्स कहा जाता है उसको ये होता है। अब ये तीन तरीके के तो निकलते हैं। अब तीनों में से सबसे पहले लेते हैं अल्फा। अल्फा अगर हेलियम पार्टिकल है 2 और 4, मतलब ये भारी होता है। अगर भारी है, कोई भी भारी आदमी, अगर मैं किसी को रेस में दौड़ाऊं, तीन लोगों को मैं रेस में दौड़ा रहा हूं जो बहुत भारी है, एक है मीडियम और एक है बहुत पतला, ठीक है, तो सबसे भारी वाला जो रहेगा वो ज्यादा दूर तक दौड़ ही नहीं पाएगा, मैराथन कर ही नहीं पाएगा, सिंपल सी बात है। तो अल्फा जो है वो क्या होता है कि एक कागज का टुकड़ा भी अगर मैंने रख दिया उसके सामने, मेरी हाथ भी है तो वहां पे रुक जाएगा। इसका मतलब इसकी भेदन शक्ति, उसकी शक्ति ही नहीं है भेदने की, तो मतलब ये तो नहीं हो सकता।
उसके बाद, ठीक है, उसके बाद अगर मैं बात करूं बीटा पार्टिकल की, बीटा जो पार्टिकल होते हैं, जो इलेक्ट्रॉन पार्टिकल है, वो क्या होता है कि कागज के बीच में तो, तो निकल जाते हैं, बट अगर कोई एल्यूमिनियम की फॉइल आ गई, एल्यूमिनियम की शीट आ गई, तो उसको वो भेद नहीं सकते हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ गया, यहाँ पे भी जाके इसका रेस्ट्रिक्शन है, तो ये भी नहीं हो सकता। सबसे ज्यादा किसकी है अभी, देखिए ये सबसे पतला गामा, गामा एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेज है। रेज जो होती है, आपकी किरणें जो होती है, वो बहुत दूर तक जा सकती है, उसकी भेदन शक्ति बहुत ज्यादा है। पेपर हो या फिर एल्यूमिनियम हो या फिर लीड, लीड वगैरह में जाके तब जाके रुकती है जब बहुत बड़ा कंक्रीट का स्ट्रक्चर हो या फिर बहुत बड़ा लीड का स्ट्रक्चर हो, तब जाके ये रुकती है। क्लियर है? तो इसका मतलब सबसे ज्यादा भेदन शक्ति किसकी है भाई? गामा रेज की है। सबसे ज्यादा जो है गामा रेज की है, गामा रेज की है। पहली किसकी होगी? अल्फा की होगी, सबसे कम इसकी, उसके बाद बीटा की, और उसके बाद सबसे ज्यादा जो है गामा की होती है भेदन शक्ति। क्लियर है सभी को ये पॉइंट? सभी लोग मुझे कमेंट करके बता देंगे क्लियर है सभी को। चलिए बहुत बढ़िया, चैट रेट भी हमारा अच्छा चल रहा है, सभी के कमेंट्स आते रहना चाहिए और हमारे हजार लाइव पूरे हो चुके हैं। Thank you so much आप सभी लोगों को, आपने हजार लाइव पूरे कर चुके हैं और 700 से अधिक लाइक्स भी हो चुके हैं हमारे पास में। चलिए बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अब हम लोग bpsc TRE 2.0 का 6 टू 8 का साइंस का सेशन है भाई, साइंस का क्वेश्चन पूछा हुआ है। बताइए एफिशिएंसी क्या होती है? Efficiency of fuel is expressed in terms of, भाई क्या होता है ये? किसी ईंधन की जो दक्षता, कितना एफिशिएंट है, कोई कोई काम कर रहा है, कुछ काम कर रहा है, कितने अच्छे से कर रहा है, दक्षता पूछ रहे हैं कि संदर्भ में व्यक्त की जाती है। बताइए किस संदर्भ में व्यक्त की जाती है? डेंसिटी, उसके घनत्व में, ठीक है, उसके घनत्व में, कैलोरीफिक वैल्यू के मान में किया जाता है, उसके आयतन में किया जाता है, आयतन में किया जाता है यानी कि उसके वॉल्यूम में किया जाता है, या फिर एक से अधिक, या फिर कोई भी नहीं। बताइए 6 टू 8 साइंस में पूछा हुआ क्वेश्चन है यार, बता दो। सिंपल सा क्वेश्चन, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है पूछा हुआ, अगर आपको पता है तो आप जरूर अच्छे से बताओगे। सभी के कमेंट में आंसर आते आने रहने चाहिए, आते रहने चाहिए, चैट रेट कम नहीं होना चाहिए। बताइए जल्दी से, 1043 हम लोग लाइव है और केवल 738 लाइक्स है, तो जल्दी से 1000 लाइक के करीबन हमें पहुंचना है। सभी लोग लाइक कर देंगे, शेयर भी करेंगे वीडियो को। बहुत बढ़िया, सब लोग बी बी बी, अर्पिता जी, आग, आगर जी, स्वाति जी, प्रिया जी, सभी लोग बी बोल रहे हैं। वेरी नाइस, I appreciate कि सभी ने आंसर सही दिया हुआ है, इसका आंसर बी ही है। अब बी मतलब कैलोरीफिक वैल्यू। अब भाई ये कैलोरीफिक वैल्यू होती क्या है? क्वेश्चन तो यह है कि कैलोरीफिक वैल्यू क्या होती है। जब भी आप किसी भी फ्यूल को, फ्यूल मतलब कि ईंधन, ईंधन कौन सा होता है? पेट्रोल हो सकता है, डीजल हो सकता है, आप जो कोयला जलाते हो, आप जो लकड़ा जलाते हो, आप जो केरोसिन जलाते हो, ठीक है, आप एक केजी एक लीटर जब उसको जलाते हो तो उसमें से कितनी ऊर्जा प्रदान होती है, उतनी ऊर्जा हमें मिलती है, उसे कैलोरीफिक वैल्यू कहते हैं। चलिए एक बार देख लेते हैं किसे कैलोरीफिक वैल्यू कहा जाता है। देखिए, the amount of heat produced मतलब कितनी ऊर्जा जो है प्रोड्यूस हो रही है, कितनी ऊर्जा बन रही है जब आप एक केजी जो होता है उस इंजन को जलाते हैं तो उसे कैलोरीफिक वैल्यू कहा जाता है। अब इंजन कौन से कौन से हो सकते हैं? हो सकता है आप जो है देखिए तीन तरीके के, सॉलिड जो है, सॉलिड मतलब आपका कोल, कोयला वगैरह आप जला सकते हो। हो सकता है आपका जो लकड़ा है आप उसको जलाओ, उसकी भी कुछ कैलोरीफिक वैल्यू होती है। आपने देखा होगा अलग अलग लकड़े, अगर लकड़े में पानी है तो उसकी कैलोरीफिक वैल्यू कम होगी। उसके बाद अगर पूरा सूखा हुआ लकड़ा है तो वो ज्यादा अच्छे से जलेगा। कोयला जो है, कोयला भी बिटुमिनस कोल है, अलग अलग एंथ्रासाइट है, पीट है, लिग्नाइट है, अलग अलग कोल के तरीके हैं, उसमें भी जो है सबसे बेस्ट कोल ज्यादा कैलोरीफिक वैल्यू देगा आपको। गैसोलीन है, डीजल है, पेट्रोल है, इथेनॉल है, ये सारे जो है पेट्रोल फ्यूल्स है, लिक्विड फ्यूल है, इसकी कैलोरीफिक वैल्यू अलग होगी। इसी के साथ प्रोपेन गैस और नेचुरल गैस जो हम भरते हैं, गाड़ी में सीएनजी भरते हैं तो उसकी कैलोरीफिक वैल्यू अलग होती है। तो ये पूरा जो है आपकी कैलोरीफिक वैल्यू होती है, मतलब कि हीटिंग वैल्यू, कितनी जो है हीट करके हमें एनर्जी प्रदान करता है उसे कैलोरीफिक वैल्यू बोलते हैं, और उसी से एफिशिएंसी जो है गाड़ी की डिसाइड होती है। Let suppose अगर मेरा पेट्रोल इंजन है, ठीक है, मेरे गाड़ी में मेरी, मेरे पास बाइक है, मेरे बाइक में जो है मेरी इंजन है मेरा, तो उसकी कितनी एफिशिएंसी होती है? पेट्रोल इंजन की हार्डली 20 से 25% जो है एफिशिएंसी होती है। अगर वही मैं डीजल इंजन की, बहुत से लोग जो है ना डीजल गाड़ियां खरीदने की कोशिश करते हैं, बड़े-बड़े ट्रक डीजल से बने हुए होते हैं। क्यों डीजल इंजन क्यों होता है? क्योंकि उसकी एफिशिएंसी ज्यादा होती है, उसकी करीबन 30 से 35% के करीबन उसकी एफिशिएंसी होती है। मतलब जो कैलोरीफिक वैल्यू रहेगी उसकी, ठीक है, तो उसके हिसाब से जो 30 से 35% उसकी एफिशिएंसी होती है। जो भी आप पेट्रोल देते हो उससे हीट जनरेट होती है, हीट जनरेट होने के बाद आपकी गाड़ी चलती है, तो उससे क्या एफिशिएंसी डिसाइड करती है कितनी हीट निकल रही है और कितनी जो है हमें काम आ रही है, वर्क हो रहा है उसका। देखिए अलग-अलग जो हमारे कैलोरीफिक वैल्यू का जो टेबल है, ये आपका एनसीईआरटी का टेबल है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर पूछ लिया जाए क्वेश्चन में कि भाई आप घटते क्रम में या बढ़ते क्रम में कैलोरीफिक वैल्यू अरेंज करो, तो देखो सबसे पहले किसकी है, 6000 से 8000 के बीच में आपका काउ डंग जो होता है, ठीक है, काउ डंग जो घास जो काउ होती है, जो डंग होता है उसका। फिर उसके बाद लकड़े का जो है 17,000 से 22,000 के बीच में होता है। कोल जो होता है आपका, कोयला जो आप जलाते हो 25 से 33,000 के बीच होता है। पेट्रोल जो है 45,000 के करीबन होता है। डीजल केरोसिन का भी उतना ही होता है, डीजल का भी करीबन उतना होता है, इससे थोड़ा ज्यादा भी होता है, ठीक है। मीथेन जो होता है, मीथेन गैस सी एच फोर जो होता है, इसका 50,000 के करीबन होता है। सी एन जी का देखिए 50,000। इसी वजह से आजकल जो सारी गाड़ियां आ रही है वो सी एन जी की आ रही है, क्योंकि सी एन जी की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं, क्योंकि ज्यादा एफिशिएंसी देता है। अगर वही 1 लीटर पेट्रोल भरोगे तो 18 किलोमीटर का माइलेज मिलेगा, वही सी एन जी भरोगे तो 26 किलोमीटर की आपकी गाड़ी का माइलेज होता है, क्योंकि इसकी जो कैलोरीफिक वैल्यू ज्यादा होने की वजह से आपको मिलता है। क्लियर है? अभी आपको शायद आप क्लियर हो रहा होगा कि क्यों होता है सीएनजी की तरफ बढ़ रहे हैं। एलपीजी हमारा जो सिलेंडर है, सिलेंडर 55,000 जो है उसकी किलो जूल में कैलोरीफिक वैल्यू है, किलो जूल पर केजी। बायोगैस की होती है 35 से 40,000। और हाइड्रोजन जो है, हाइड्रोजन फ्यूल की हमने कल बात की थी, उसकी देखिए कैलोरीफिक वैल्यू 1,50,000 के करीबन है, मतलब ज्यादा है। इसी वजह से अभी जो है लोग हाइड्रोजन कार के पीछे पड़े हुए हैं, हाइड्रोजन कार बनाने के पीछे पड़े हुए कि हाइड्रोजन कार हम लोग जो है एक फ्यूल और ग्रीन एनर्जी हम लोग यूज कर सकते हैं हाइड्रोजन इजीली। क्लियर है ये पॉइंट सभी को? बाकी आयतन की अगर हम बात करें, ये तो आपको पता है कि क्या होता है, वॉल्यूम क्या होता है, डेंसिटी क्या होता है। डेंसिटी क्या होता है, डेंसिटी जो होता है आपका घनत्व, मास पर यूनिट वॉल्यूम होता है। और वॉल्यूम क्या होता है किसी भी शेप का, जितना भी उसका शेप है उसका जो है length into width into height, ये जो है इसका पूरा वॉल्यूम होता है, इसके अंदर कितनी जगह जो है वो स्पेस घेरता है। क्लियर है? चलिए अब आगे बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की ओर। Which part of the brain, आपके ब्रेन का ऐसा कौन सा, मस्तिष्क का कौन सा ऐसा हिस्सा है जो आपका ब्लड प्रेशर, आपको जो ब्लड प्रेशर रहता है ना, गुस्सा आ रहा है भाई, ब्लड प्रेशर बढ़ रहा है मेरे, तो वो कौन सा कंट्रोल करता है? स्पाइनल कॉर्ड जो है आपकी रीढ़ की हड्डी करती है, खोपड़ी करती है, हाइपोथैलेमस करता है, रीढ़ की हड्डी करती है, खोपड़ी, या फिर सेरेब्रम करता है, पॉन्स मेडुला सेरिब्रम करता है, या फिर एक से अधिक या कोई भी नहीं। बताइए मुझे क्या इसका करेक्ट आंसर है। सभी के आंसर्स मुझे कमेंट बॉक्स में चाहिए, जल्दी जल्दी से सभी लोग बता देंगे। 1100 से ज्यादा हमारे पास लाइव बच्चे और 819 हमारे लाइक्स हो चुकी है। चलिए जल्दी जल्दी से 1000 लाइक का भी हम लोग टारगेट पूरा कर लेंगे। सभी लोग लाइक करेंगे, शेयर भी करेंगे और, और भी ज्यादा बच्चों को हम बुलाते हैं इस सेशन में। सभी को मजा आ रहा है या नहीं आ रहा है भाई क्वेश्चन से? और नॉलेज जितना दे रहा है उससे मजा आ रहा है या नहीं आ रहा है, जल्दी से कमेंट में ये भी बता देंगे मुझे। बहुत बढ़िया, सभी लोग जो है सी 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 आंसर दे रहे हैं। ज्योति कुमारी जी है, शॉर्ट्स और क्या नाम है, दीपिका जी, बाबुल, पूजा, सभी। चलिए बहुत बढ़िया, देखते हैं। बहुत लोग बी बोल रहे हैं, पर एक बार देख तो लो यार क्या इसका करेक्ट आंसर है। देखिए आपके ब्रेन में जो है ना अलग अलग पार्ट होते हैं। कुछ होता है आपका मिड ब्रेन जो कि बीच में, मिड अगर है तो वो मिड ब्रेन होगा, ठीक है। आपकी ये स्पाइनल कॉर्ड होती है जो आपके ब्रेन से पूरी निकलती है। फिर उसके बाद आपका हिंड ब्रेन होता है, ठीक है, आपका जो है ना हिंड ब्रेन होता है, हाइपोथैलेमस होता है, पिट्यूटरी ग्लैंड होती है जो कि मास्टर ग्लैंड है। तो देखिए आपका जो हिंड ब्रेन होता है वो क्या करता है, मेडुला जो है ना हिंड ब्रेन, हिंड ब्रेन क्या करता है, ब्लड प्रेशर और वोमिटिंग जो पूरी प्रक्रिया होती है, आपके मुंह से जो लार निकलती है, ब्लड प्रेशर जो आपका कंट्रोल करने का प्रोसेस होता है या फिर वोमिटिंग, तो वो क्या करता है, आपका हिंड ब्रेन जो होता है ना, हिंड ब्रेन, ठीक है, आपका हिंड ब्रेन जो है वमन मस्तिष्क जो है वो, अ, इसको कंट्रोल करता है। वमन मस्तिष्क आपका वो कंट्रोल करता है, तो इससे आपका ब्लड प्रेशर बढ़ता है, सैलिवेशन ज्यादा कभी-कभी होता है, आपने कुछ खा लिया, एप्पल वगैरह खा लिया तो आपके मुंह से ज्यादा जो है लार निकलना शुरू हो जाती है, तो वो सारा ये कंट्रोल करता है। वोमिट आने के सेंसेशन जो है ये ब्रेन कंट्रोल करता है, आपका हिंड ब्रेन, ठीक है। इनवॉलेंटरी एक्शन मतलब जो हमारे हाथ में नहीं होते, अनुच्छिक, जैसे छींक आ गई आपकी, ठीक है, वो इनवॉलेंटरी, आपको नहीं पता था आएगी करके, आप कंट्रोल नहीं कर सकते। इनवॉलेंटरी एक्शन जो होते हैं, अनुच्छिक क्रियाएं जो होती है, वो जो है आपका मध्य मस्तिष्क मतलब मिड ब्रेन कंट्रोल करता है, आपका मिड ब्रेन और हिंड ब्रेन कंट्रोल करता है। बट यहाँ पे पूछा गया है ब्लड प्रेशर के बारे में, तो ब्लड प्रेशर जो है आपका हिंड ब्रेन कंट्रोल करता है, हिंड ब्रेन यानी कि आपका पॉन्स। हिंड ब्रेन के अंदर क्या होता है, पॉन्स, मेडुला और सेरेब्रम, ये तीन चीजें हिंड ब्रेन का पार्ट होता है। ये जो ब्रेन का पार्ट है पूरा, ये जो ब्रेन का पार्ट है उसका जो है तीनों पार्ट्स है, पॉन्स, मेडुला और सेरेब्रम। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है सी। क्लियर है आप सभी को? क्लियर है? सभी लोग कमेंट करके बता देंगे, सभी को क्लियर है ये पॉइंट?
चलिए बहुत बढ़िया, सभी लोग लिख के भी बता देंगे भाई हिंड ब्रेन के कौन से तीन पार्ट है, पॉन्स, उसके बाद में मेडुला और सेरेब्रम। चलिए बहुत बढ़िया, सभी के आंसर्स मुझे कमेंट में दिखते रहने चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर में। अब ब्लड प्रेशर किससे गिना जाता है, ये भी तो एक इंपॉर्टेंट है। अगर ब्लड प्रेशर की अगर बात कर ली हमने तो ब्लड प्रेशर गिनते किससे भाई? आपने देखा होगा अक्सर डॉक्टर आपके हाथ में लगाता है स्पायरोगैरोमीटर जो है, ठीक है। तो ये मैमोमीटर जो है आपका, स्पायरोगैमोमीटर जो है ना, इससे आपका ब्लड प्रेशर जो है मेजर होता है। ज्यादा हाइपर टेंशन लेते हो तो आपका ब्लड प्रेशर बढ़ेगा, कम टेंशन लोगे तो ब्लड प्रेशर कम नॉर्मल रहेगा। 60, 80, 80, 120, हमेशा पता है 80 और 120 जो है आपका नॉर्मल रेंज है, एम एम ऑफ एच जी, ये जो है आपका ब्लड प्रेशर का ना नॉर्मल जो है रेंज होता है, ठीक है। चलिए अब बढ़ते अगले प्रश्न की ओर। SO2 प्रदूषण सूचित होता है, बताइए। अब SO2 जो सल्फर डाइऑक्साइड है आपका, सल्फर डाइऑक्साइड, अच्छा मैंने डाई लगाया तो इसका मतलब क्या है, दो, डाई का मतलब होता है दो, इसी वजह से यहाँ पे टू लिखा हुआ है। SO2 में जो टू है सल्फर डाइऑक्साइड, ऑक्साइड का मतलब ऑक्सीजन, सल्फर तो चलो सी के सामने का, बट टू लगाया हुआ है तो मतलब dioxide. SO2 pollution is indicated by किसकी वजह से इंडिकेट कर सकते हैं? ऑर्चिड जो होते हैं आपके, ऑर्किड का जो प्लांट होता है उस वो इंडिकेट करता है, मैंग्रोव जो होते हैं आपके, मैंग्रोव द्वारा होता है, लाइकेन द्वारा होता है, ये एक से अधिक या एक से अधिक या फिर कोई भी नहीं। जल्दी से सभी लोग कमेंट करके बताएंगे यार, जल्दी से कमेंट कर दो और जल्दी से लाइक भी कर दो सेशन को अगर आपको सेशन अच्छा लग रहा है तो। बहुत सारे अलग-अलग क्वेश्चंस मैं लेके आया हूं आप सभी के लिए। चलिए बहुत बढ़िया, सोनम तिवारी जी, जी हाँ आपका आंसर बिल्कुल सही है। बहुत से बच्चे सही आंसर दे रहे हैं, लाइकेन लाइकेन बोल रहे हैं। जी हाँ, देखिए लाइकेन जो प्लांट है वो क्या करता है कि जब भी प्रदूषण होता है ना तो वो सल्फर डाइऑक्साइड को डिटेक्ट कर जाता है और वो क्या करता है कि वो मर जाता है, वो जो प्लांट होता है। तो उससे हमें समझ में आता है कि ये एरिया में अगर यहाँ पे सल्फर डाइऑक्साइड ज्यादा होगा, मेरे पास लाइकेन प्लांट है तो वो बिल्कुल मर जाएगा, ठीक है, क्योंकि वो नहीं रह सकता सल्फर डाइऑक्साइड के साथ में। 36 का उसका आंकड़ा है, पंगा हो गया था एक बार, झगड़ा हो गया था, लड़की का चक्कर था कुछ तो पकड़ा, उसका झगड़ा हो गया था, इसी वजह से नहीं रहता। लाइकेन जो होता है वो क्या है, सल्फर डाइऑक्साइड जब भी रहेगा तो वो डाई मर जाता है वो, ठीक है, वो मर जाता है और वो नहीं रह सकता सल्फर डाइऑक्साइड के इसमें। तो हमें पता चलता है कि वो पोल्यू-, पोल्यूशन जो है, सल्फर डाइऑक्साइड वहां पे पोल्यूटेंट गैस है करके। अब लाइकेन क्या होता है पता है कि ये क्या करता है, सिम्बायोटिक, बड़ा ही गुलन, बड़ा ही घुलनमिल मतलब ये प्लांट है, सिम्बायोटिक रिलेशनशिप एसोसिएशन होता है इसका मतलब। सिम्बायोटिक मतलब प्यार जोल से मिलके रहता है, किसके साथ, अलगी और फंगाई, अलगी और जो फंगस होता है आपका, ठीक है, शैवाल वगैरह जो होता है उसके साथ में ना, वो कवक और शैवाल के साथ में वो बिल्कुल मिलजुल के रहता है, साथ में सबका साथ सबका विकास। बट उसको एक जन बिल्कुल पसंद नहीं, सल्फर डाइऑक्साइड, अगर जब भी वो दिख जाता है तो वो मर जाएगा भाई, कुछ भी हो। क्लियर है? तो लाइकेन नाम का जो प्लांट होता है वो होता है इसके लिए रिस्पॉन्सिबल। BPSC TRE 1.0 का नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, एक पोषी स्तर से दूसरे पोषी स्तर, एक पोषी स्तर से दूसरे पोषी स्तर पर जब जाते हैं तो कितनी ऊर्जा अवशोषित होती है आपको बताना है। हमने देखा था, एक लॉ देखा था इसके पहले, पांच प्रतिशत, दस प्रतिशत, पंद्रह या फिर एक से अधिक या फिर नन ऑफ the above. सभी के आंसर्स मुझे कमेंट में चाहिए और सही आंसर चाहिए। हम लोग 900 लाइक्स पहुंच चुके हैं, अब हजार लाइक का टारगेट पूरा करना है हमें और जल्दी से ही जल्दी सभी लोग कमेंट करते रहेंगे और सभी को शेयर भी करते रहेंगे सेशन को। बताइए। बहुत बढ़िया, सभी लोग जो है एक ही आंसर दे रहे हैं दस प्रतिशत, एंड I appreciate कि सभी के आंसर सही आ रहे हैं। देखिए हमने देखा था लिंडेमैन लॉ देखा था हमने, लिंडेमैन वाला एक लॉ देखा था, लिंडेमैन वाला जो है एक लॉ था जिसमें उसने कहा था कि जब भी एक पोषी से दूसरे पोषी तक जब भी ऊर्जा जाएगी, जब भी ऊर्जा जो है अवशोषित होगी तो दस प्रतिशत जो है उसमें कमी आती है। हजार का अगर हजार किलो अगर मैंने देखो जैसे रिश्वत खा ली मैंने, देखो हजार मैंने इसको दिए तो उसने क्या किया, उसका दस प्रतिशत उसको दे दिया, सौ रुपये उसको दे दिए। अब इसके पास दूसरे पर्सन के पास सौ रुपये तो उसने तीसरे को दस रुपये दे दिया, मतलब ऐसे चलते रहता है। दस प्रतिशत जो है हमेशा ही क्या होगी, गिरावट होगी। तो इसी वजह से जो है जैसे यहाँ पे अगर सौ प्रतिशत है तो यहाँ पे दस प्रतिशत, यहाँ पे एक प्रतिशत बचा और, और ऊपर जब जाते तो पॉइंट वन प्रतिशत। तो इसका मतलब है कि प्राइमरी प्रोड्यूसर जैसे आपके प्लांट्स है तो उसके पास अगर वो पूरी एनर्जी है तो पहले वाला जो कंज्यूमर होगा जैसे कि खरगोश है तो उसको केवल दस प्रतिशत ही उसकी एनर्जी वो अवशोषित कर पाएगा। ये नियम है क्योंकि कुछ जो मात्रा में हीट निकलती है, बहुत सारी चीजें होती है, ठीक है, इसी वजह से ये नियम है लिंडेमैन द्वारा दिया गया था। लोअर ट्रॉपिकल लेवल से जो है हायर ट्रॉपिकल लेवल में ऐसा ही होता है, लगभग दस प्रतिशत जो है इसमें कमी गिर जाती है अगले स्तर पे। चलिए अब बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन की ओर। इंक जो है आपकी स्याही जिससे आप लिख रहे होंगे अपने नोटबुक के अंदर में, ठीक है, स्याही पानी में डैश के कारण फैलती है। बताइए अब स्याही अगर आपने पानी के अंदर डाल दी तो कौन सी प्रक्रिया है भाई? डायपोल मूवमेंट है, ध्रुवीय आघूर्ण, या फिर वेपर प्रेशर है, वाष्प दाब, या फिर आपका ऑस्मोसिस है, परासरण, या फिर डिफ्यूजन विसरण। बताइए कौन सी जो प्रक्रिया उसकी वजह से जो है, BPSC का क्वेश्चन है ये भी, ठीक है। तो इंक जब डाली जाती, जैसे एक बूंद या दो बूंद जिंदगी की इंक की डाल दी इस पानी में, खुले बिल्कुल आसमान वाले पानी में, क्लियर पानी में, तो ये ऐसे घुलेगी, फिर ये पूरे थोड़े देर बाद जो है पूरा ही घुल जाएगा। तो ये प्रक्रिया कौन सी होती है बताइए मुझे जल्दी से आंसर, सभी के आंसर चाहिए। कुछ लोग बी बोल रहे हैं, कुछ लोग डिफ्यूजन बोल रहे हैं, कुछ लोग ए बोल रहे हैं, शबनम जी ए बोल रही है, सभी के आंसर्स कमेंट में चाहिए, जल्दी जल्दी से कमेंट करो, गलत हो गया तो कोई बात नहीं, पर कमेंट जरूर करने। एक हजार चौवालीस लाइव है, थैंक यू सो मच, और 944 लाइक्स है, प्लीज अभी 50 लाइक्स आप कर दीजिए सभी लोग जो है, मैं भी मोटिवेटेड रहूंगा और, और अच्छे से हम लोग पढ़ेंगे। बताइए, देखिए तो ये जो प्रक्रिया होती है बच्चों, ये जो है एक डिफ्यूजन की प्रक्रिया होती है, यानी कि विसरण की प्रक्रिया होती है। विसरण मतलब समझ लो, लेट सपोज मेरे पास मेरे रूम में ये रूम फ्रेशनर है, मैंने यहाँ पे मारा, रूम फ्रेशनर मारा तो पूरी रूम जो है मेरी जो पूरी रूम रहेगी वहां पे पूरी खुशबू हो जाएगी। क्यों? क्योंकि ये डिफ्यूजन की प्रक्रिया है। ये पूरा जो है यहाँ पे जैसे मैंने डाला एक दो बूंद डाली, बट यहाँ पे पूरा फैल गया, वो थोड़े ही देर में फैल गया। रीजन ही ये था क्योंकि ये डिफ्यूजन होता है, क्योंकि इसके गैस मॉलिक्यूल्स होते हैं या फिर यहाँ पे लिक्विड मॉलिक्यूल्स जो है दूर दूर जाके फैल गए पूरा, और इसी वजह से इसका कलर भी चेंज हो गया। तो ये विसरण की प्रक्रिया है। अब ऑस्मोसिस जो होता है उसका रिवर्स होता है, ठीक है। अगर जैसे समझ लो हम लोग किशमिश बनाते हैं, नींबू से किशमिश बनता है, आपको पता है नींबू जो है इतना बड़ा होता है और किशमिश क्या होता है इतना छोटा सा होता है। क्यों? क्योंकि ये ऑस्मोसिस की प्रक्रिया होती है, ठीक है। इसमें से क्या पूरा सुखा दिया जाता है, तो रिवर्स प्रोसेस होती है। अब वेपर प्रेशर क्या है? वेपर प्रेशर मतलब कि भाई जितना भी वेपर्स बनते हैं उसका जो प्रेशर होता है उसको वेपर प्रेशर बोलेंगे। डायपोल मोमेंट जो है आपका ध्रुवीय आघूर्ण, तो जब भी मैग्नेट्स की बात आएगी, जब भी मैग्नेट की बात आएगी तो डायपोल मोमेंट की बात आ जाएगी यहाँ पे मैग्नेट की वजह से, ठीक है। चलिए देख लेते हैं एक बार क्या होता है डिफ्यूजन, क्या होता है विसरण किसी पदार्थ का उच्च सांद्रता से, बेसिकली उच्च सांद्रता ऑफकोर्स है। यहाँ पे अगर मैंने दो बूंद अगर यहाँ पे इंक की डाली है तो ज्यादा कंसंट्रेशन किसका, ये इंक का ज्यादा कंसंट्रेशन है। यहाँ पे पानी में जो है इंक जो है इसका ज्यादा कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन वाले एरिया में जब जाता है, पदार्थ का उच्च सांद्रता से वाले क्षेत्र से कम सांद्रता वाले क्षेत्र में जब जाता है तो इसे डिफ्यूजन की प्रक्रिया कहते हैं। यहाँ पे मैंने स्प्रे मारा तो ये पूरे उच्च सांद्रता का ये वाला रीजन था, बट अब पूरे रूम में खुशबू आ गई, कम सांद्रता वाला जो रीजन था वहां पे भी चली गई, तो पूरी रूम जो है मेरी महकने लगी अभी, ठीक है, लैवेंडर की खुशबू से, क्योंकि वो लैवेंडर वाला जो है मेरा स्प्रे है। क्लियर है पॉइंट सभी को? तो ये ज्यादातर जो है ना लिक्विड और गैसेस में होता है, सॉलिड में ठोस में कभी हो नहीं सकता। ये लिक्विड और गैस में होगा, तरल और आपकी जो है गैस के अंदर ही होगा, ये चीज भी ध्यान रखना। चलिए बढ़ते हैं। Who discovered proton? भाई प्रोटॉन की खोज किसने की थी? प्रोटॉन की खोज किसने की थी? जे जे थॉम्सन है, जेम्स चैडविक है, ई रुदरफोर्ड है, या फिर आपका गोल्डस्टीन है। अब अगर मैं प्रोटॉन के बारे में पूछूंगा तो ऑफकोर्स है कि भाई परमाणु के अंदर होता है, जो भी परमाणु है उसके अंदर न्यूक्लियस होता है, आपका न्यूक्लियस के अंदर जो है प्रोटॉन उपस्थित होता है और आपका न्यूक्लियर न्यूट्रॉन उपस्थित होता है। प्रोटॉन पॉजिटिव चार्ज होता है, न्यूट्रॉन में कोई भी आवेश नहीं होता है, और इलेक्ट्रॉन जो है वो तो हवा में उड़ता रहता है भाई, हमेशा इधर उधर घूमता रहता है, बहुत हल्का है ना, सबसे हल्का मास उसी का है, ठीक है। द्रव्यमान सबसे कम होने की वजह से वो इधर उधर घूमते रहता है, घूमते रहता है, घूमते रहता है। तो अब बताइए प्रोटॉन की खोज किसने की थी? अगर जे जे थॉम्सन की बात करें तो ये तो इलेक्ट्रॉन थे भाई, इन्होंने इलेक्ट्रॉन की खोज की थी। जेम्स चैडविक न्यूट्रॉन की खोज की थी। अब इसके बाद प्रोटॉन का पूछा है तो ई रुदरफोर्ड है भाई, ई रुदरफोर्ड ने की थी इसकी खोज। क्लियर है सभी के आंसर्स मैंने देखे और मुझे पता है सभी ने सही आंसर्स दिए हुए हैं, बहुत बढ़िया। चलिए ये इंपॉर्टेंट वाला है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये हमारा परमाणु है, परमाणु के अंदर होता है न्यूक्लियस, उसके आजू बाजू घूमते रहते हैं हमारे इलेक्ट्रॉन। जैसे कि मैंने कहा हर बार ये पोर्शन बहुत बार पूछा जाता है, इसी वजह से मैं बता रहा हूं कि इलेक्ट्रॉन जो है घूमते रहता है, तो इसका मतलब समझना है पंक्षी, हमारे जो पक्षी होते हैं वो उड़ते रहते हैं क्योंकि लाइट वेट होते हैं, बहुत हल्के होते हैं, कम उनका वजन होता है। वैसे इलेक्ट्रॉन का सबसे कम जो है द्रव्यमान होता है, सबसे कम जो है आपका इलेक्ट्रॉन का होता है। इसी वजह से जो है कभी भी क्वेश्चन आया तो बोल देना इलेक्ट्रॉन का सबसे कम होगा, ठीक है। और प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का जो वो एकदम सेम होता है, ठीक है, कोई बदलाव नहीं होते। क्लियर है ये पॉइंट? जे जे थॉम्सन ने क्या किया, इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन की खोज, रुदरफोर्ड ने न्यूट्रॉन की खोज, जेम्स चैडविक ने की थी। ये रहे पूरे उसके खोजकर्ता, पॉजिटिव नेगेटिव, पॉजिटिव नेगेटिव और वो न्यूट्रॉन है, ठीक है, शून्य जो आवेश होता है इसमें। चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ब्राइन सॉल्यूशन क्या होता है? ब्राइन क्या होता है भाई? What is brine? Brine एक सॉल्यूशन होता है, तो किसका सॉल्यूशन है? NaCl का सांद्र घोल भाई, concentrated nitro solution, NaCl, solution of NaCl, ammonia का सांद्र घोल है, कार्बोनेट के साथ जलीय घोल है, या फिर NH4Cl का जलीय घोल है। बताइए किसका, किसका जो है ये जलीय घोल है, आपको बताना है। ये C1 नहीं है, ये Cl है, अमोनियम क्लोराइड कहते हैं वैसे NH4Cl को। सभी के आंसर्स मुझे कमेंट में चाहिए। 1200 लाइव हो चुके हैं, thank you so much, और 1000 से ज्यादा हमारे लाइक्स भी हो चुकी है, thank you so much. आप लोगों ने इतना प्यार दिया इस सेशन को, हम लोग ऐसे ही जो है कंटिन्यूस सेशन करते रहेंगे। बट मैं बस आपसे एक प्रॉमिस चाहता हूँ कि आप सभी लोग कमेंट करते रहे, आंसर्स करते रहे। चलिए बताइए क्या होता है। बहुत लोग बी बोल रहे, कुछ लोग सी बोल रहे, कुछ लोग ए बोल रहे। देखिए जिसका भी गलत होगा सभी को मुझे प्रॉमिस करो कि आप लोग जब सही समझोगे उसके बाद आंसर कमेंट सही वाला करोगे। देखिए इसका जो करेक्ट आंसर है, ब्राइन क्या होता है? ब्राइन एक सॉल्यूशन होता है जिसमें NaCl होता है, मतलब कि सोडियम क्लोराइड। NaCl मतलब सोडियम, लिख भी देता हूं सोडियम, सोडियम मतलब Na, chloride मतलब Cl। ये क्या होता है आपका कॉमन सॉल्ट भी कहलाता है। इसको क्या कहते हैं? कॉमन सॉल्ट भी तो कहते हैं। ये भी चीज ध्यान रखना कि आपका साधारण नमक, साधारण नमक भी कहा जाता है। ये जो होता है आपका सांद्र जो घोल होता है NaCl, इसी को ब्राइन सॉल्यूशन कहते हैं, इसी को ब्राइन सॉल्यूशन कहते हैं। यानी कि जिनका भी आंसर ए था वो सही था, जिन्होंने भी गलत आंसर कमेंट किया है सभी लोग जल्दी से अभी सही आंसर कमेंट करेंगे। ब्राइन मतलब NaCl, ब्राइन मतलब NaCl, और कंसंट्रेटेड मतलब कि देखो कुछ लोग होते हैं बहुत ही कंसंट्रेशन से पढ़ाई करते हैं, मतलब बहुत ज्यादा मात्रा में जो है कंसंट्रेटेड होते हैं। कुछ लोग होते हैं डायलॉग पढ़ते पढ़ते मोबाइल भी देख लेता हूँ, टीवी भी देख लेता हूँ, यार वो भी पढ़ लेता हूँ, और उसका फोन आए ये भी देख लेता हूँ, रिप्लाई भी कर देता हूँ। ऐसा नहीं है, ये कंसंट्रेटेड है, बहुत ज्यादा कंसंट्रेटेड। और हमेशा पढ़ाई अगर करनी है, अपने गोल को अचीव करना है, तो आपको कंसंट्रेशन से ही करना चाहिए, प्रॉपर टाइमिंग यूज करनी चाहिए पढ़ाई की, और अपने जो है सारे टाइमिंग्स को मैनेज करना चाहिए। क्लियर है पॉइंट सभी को? चलिए बहुत बढ़िया। अब 1100 लाइक के हम लोग बहुत करीब है, आप लोग 1100 भी लाइक कर दीजिए, 1046 हो चुके हैं, हम लोग आगे भी बढ़ेंगे और लाइक्स भी करते रहिए और शेयर और सब्सक्राइब भी जरूर करना है। देखिए ब्राइन जो होता है वो सोडियम क्लोराइड का जो है और पानी का सॉल्यूशन है, ऑफकोर्स है पानी के साथ ही सॉल्यूशन बनाएगा। सोडियम क्लोराइड और पानी जो होता है उसको कहते हैं ब्राइन सॉल्यूशन। देखिए ब्राइन सॉल्यूशन जो है, ठीक है, इसके एप्लीकेशंस कौन से कौन से? देखिए, जब भी आप खाना वगैरह जो नॉन वेज वगैरह पैक करते हैं, पिकल वगैरह जो होता है, या फिर आपका जो है स्टील वगैरह की क्वेंचिंग। अब क्वेंचिंग है ना, एक बहुत अच्छी बात बता दो अब क्वेंचिंग के ऊपर, ठीक है। गर्म हस्तांतरण जो बोला गया है यहाँ पे कि भाई क्वेंचिंग जो होता है, क्वेंचिंग मतलब क्या है, जैसे कि समझ लो मोल्टन, आपने क्या किया कि मोल्टन जो भी आपके तत्व थे, जैसे आपको लोहे को पिघला के आपने क्या किया, किसी चीज में ढाल दिया, तो उसको ठंडा करने का मतलब है क्वेंचिंग, मतलब ठंडा करना। हो सकता है पानी में करो, ऑयल में करो, तो ये पूरी प्रक्रिया क्वेंचिंग की होती है। हीट ट्रांसफर मीडियम के इसमें भी यूज करते कि भाई यहाँ पे अगर एन ए सी एल है, ठीक है, मैंने ये पाइप्स में से एन ए सी एल पाइप है मेरा ये, इसमें से मैंने एन ए सी एल जो ब्राइन सोल्यूशन डाल दिया, इसके अंदर ब्राइन सोल्यूशन जा रहा है मेरा, तो क्या होगा इससे कि वो ठंडा करने के काम में भी आता है, हीट ट्रांसफर के काम में भी आता है। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अब सभी लोग मुझे सही कमेंट करके बताएंगे, electrons move around the nucleus, बार बार बता रहा हूं कि न्यूक्लियस के आजू बाजू घूमता है, इन द डैश मोशन. बताइए अब कौन से मोशन में घूमता है कि भाई इलेक्ट्रॉन की डैश गति में नाभिक के चारों ओर घूमता है, स्पाइन, वाइब्रेशनल स्पिन करता है, वाइब्रेशनल ट्रांसलेशनल या ऑर्बिटल कक्षा के भाग में, मतलब कक्षा की तरह घूमता है। जब सभी लोग जल्दी से कमेंट करके मुझे बताएंगे कैसे घूमता है। ट्रांसलेटर ही घूमता है क्या? ट्रांसलेटर आगे पीछे आगे पीछे आगे पीछे आगे पीछे, स्पाइनल घूमता है, स्पिन करता है, स्पिन करते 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 घूमता है, या फिर वाइब्रेशन हो रहा है, वाइब्रेशन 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 हिल रहा है, वाइब्रेशन होती है ना ऐसे ऐसे ऊपर नीचे ऊपर नीचे वाइब्रेशन, तो कैसा है भाई? एस एस सी सीजीएल का क्वेश्चन है बट इंपॉर्टेंट है और पूछा भी जा सकता है, इसी वजह से पूछ रहा हूं मैं आपको। बताइए कौन सा, या ऑर्बिटल में घूमता है? बताइए सभी लोग कमेंट करके मुझे बताएंगे क्या इसका करेक्ट आंसर है, कौन सी वाली जो है वो मोशन में वो घूमता है, जल्दी से कमेंट करके बताओ। चलिए बहुत बढ़िया, जी हाँ, ये जो है आपका कक्षीय जो है इसमें घूमता है, कक्षीय गति में घूमता है, ऑर्बिटल गति में घूमता है। आपने अक्सर देखा है कि ये इलेक्ट्रॉन ऐसा घूमेगा, ये कक्षा है एक्चुअली, जैसे पृथ्वी के आसपास सैटेलाइट घूमते हैं ना कक्षा में, ऑर्बिट में, वैसे ही ये भी जो है ये इसके थ्री डी में अगर देखोगे तो ऐसे घूमते रहता है, क्योंकि इसका मास सबसे कम है, मास सबसे कम है, द्रव्यमान सबसे कम है, सबसे कम है, ये ध्यान रखना, बहुत बार पूछा जाता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम लोग। डीएनए स्टैंड्स फॉर, भाई डीएनए वाला क्वेश्चन एक बार फिर ले लेते हैं। सभी लोग सही आंसर कमेंट करेंगे और कमेंट कम नहीं होने चाहिए, चैट रेट बढ़ते ही रहना चाहिए सभी का। चलिए बताइए डीएनए स्टैंड्स फॉर किसके लिए भाई? डीएनए का फुल फॉर्म क्या है? डाई न्यूक्लिक एसिड है, डीऑक्सी न्यूक्लिक एसिड है, डीऑक्सी राइबो न्यूक्लिक एसिड है, या फिर डीऑक्सी राइबो न्यूक्लिक एसिड है? बताइए कौन सा इसका करेक्ट आंसर है? डीएनए। हमने बात की थी कि भाई न्यूक्लिक एसिड की बात की थी, ये तो पता है न्यूक्लिक एसिड, न्यूक्लिक एसिड ये दो तरीके के होते हैं, एक होता है डीएनए, एक होता है हमारा आरएनए, आरएनए, ठीक है। तो दोनों भी जो है आप अपने मम्मी पापा की तरह दिखते हो, तो ये जो है पूरी जो आपकी जीन्स वगैरह होते हैं उसको फैलाने के लिए, मतलब कि उसको रेप्लिकेट करते हैं, आपके मम्मी पापा की तरह दिखते हो, तो इसी वजह से, क्योंकि डीएनए आरएनए इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है। ये डबल स्टैंडर्ड होता है, वो सिंगल स्टैंडर्ड होता है। चलिए बताइए, सभी के आंसर्स मुझे सही चाहिए, कुछ लोग डी, कुछ लोग बी, कुछ लोग डी, कुछ लोग बी बोल रहे हैं। चलिए अब एक बार ध्यान दो, DNA stands for deoxy ribonucleic acid, मतलब डी oxy ribo nucleic acid. NA का मतलब तो न्यूक्लिक एसिड हो गया, बट डी ऑक्सी राइबो न्यूक्लिक क्योंकि इसके अंदर डीऑक्सीराइबोज होता है, डीऑक्सीराइबोज होता है, इसी वजह से इसका आंसर जो है डी है। बहुत से बच्चे जिन्होंने डी दिया था ये सही है। एक बार जिनका गलत हुआ है आप लोग एक बार पूरा नाम लिख लो ताकि आपको जो है वो याद हो जाएगा, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड, ठीक है। जितना बड़ा नाम है डीऑक्सी, डीऑक्सी मतलब ऑक्सी, ऑक्सीजन, राइबोन्यूक्लिक एसिड, ऐसा है पूरा। क्लियर है सभी को पॉइंट मेरे जो भी मैंने बताया 1100 के बहुत करीब है हम लोग, लाइक्स ये वो भी कर दीजिए यार सभी लोग। चलिए बहुत बढ़िया, चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, देख लेते हैं। ये देखिए ऐसे दो जो है ना इसमें ऐसी डंडियां होती है, जैसे दो जो है ऐसे स्ट्रैंड्स होते हैं। अगर आरएनए की बात करूं उसमें सिर्फ सिंगल स्ट्रैंडेड होता है, ठीक है। ये दो स्ट्रैंड्स होते हैं इसमें, और इसके जो कुछ केमिकल्स है ये पूरे के गुआनिन, साइटोसिन, थाइमिन, एडेनिन, इसके ऊपर अलग क्वेश्चंस हम लोग लेंगे तब जाके और अच्छे से समझाऊंगा। डीएनए का deoxyribo nucleic acid contains instruction, मतलब कि भाई वो जो है पेरेंट से जो पेरेंट से जो बच्चों के पूरी की पूरी उनकी इंफॉर्मेशन जाती है, कैसे मतलब उनके कुछ ट्रेड्स जाते हैं, है ना, तो वो इसी वजह से जाते हैं। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। BPSC 2022 में पूछा गया था, निम्न में से कौन से पीतल के घटक है? यार पीतल के घटक बता दो कौन से कौन से पीतल के बर्तन बनाते हैं, पीतल के गाना होना जो बनाने के लिए जो शहनाई वगैरह बनाई जाती है, बर्तन होते हैं, सारे इंस्ट्रूमेंट बनते हैं हमारे, जो पाइप्स के इंस्ट्रूमेंट सारे बनते हैं, ठीक है। 1 से 5 का साइंस का क्लास करवा दीजिए, सारा ही है बच्चों, ये 1 से 5 है, 6 टू 8 9 10 सारा ले रहा हूँ ताकि आपको जो आउट ऑफ सिलेबस भी पूछ ले तो कोई दिक्कत नहीं, हम सभी तरीके के क्वेश्चंस कवर कर रहे हैं। टीआरई 2.0 के भी क्वेश्चंस कवर कर रहे हैं और उसके साथ जो ऑप्शन है उसको भी मैं आपके लिए कवर कर रहा हूँ ताकि सारी ही पॉसिबिलिटी हमारे पास आ जाए, ठीक है। चलो बताओ जल्दी से अब इसका क्या करेक्ट आंसर है कि भाई पीतल के घटक कौन से, जिंक और कॉपर है, आयरन जिंक है कॉपर और निकल है, आयरन और कॉपर है, नन ऑफ द अबव या फिर वन ऑफ द अबव, एक से ज्यादा या एक से अधिक, बताइए कौन सा है इसका करेक्ट आंसर। पीतल के घटक कौन से, पीतल क्या है, पीतल के बर्तन बनते हैं हमारे, इसका क्या सही आंसर है मुझे जल्दी से बताओ कमेंट करके। चलिए बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, सभी के आंसर जो है ए है। मैं ज्यादा टाइम एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ इस क्वेश्चन पे। जिंक जो है 30% होता है, कॉपर जो है ये 70% होता है, मतलब जिंक का जो है, जिंक और कॉपर जो पीतल होता है वो जिंक और कॉपर से बनाया जाता है, ये चीज ध्यान रखना है आपको। देखिए बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट जो है ब्रास और ब्रॉन्ज से बनाए जाते हैं, जो मेडल होते हैं वो भी जो है ब्रॉन्ज से बनाए जाते हैं, ब्रॉन्ज अलग है। हालांकि देख लेते हैं ब्रास जो होता है आपका कॉपर 70%, जिंक जो है 30%, ब्रॉन्ज कांसा जो होता है उसमें कॉपर 80% और इसमें टीन होता है, ठीक है, इसके अंदर टिन होता है, ये ध्यान रखना। बर्तन वर्तन सिक्के वगैरह जो बनाए जाते हैं, मूर्तियां बनाई जाती है, ठीक है। इसके बाद गन मेटल की अगर मैं बात करूं तो कॉपर होता है 88%, इसमें टिन भी होता है और जिंक भी होता है, ठीक है। कॉपर, ये चीज ध्यान रखना, पहले ये उसके बाद ये और गन मेटल। गन मेटल मतलब जो भी आर्मरीज वगैरह जो हम लोग यूज करते हैं, जो भी हम लोग हथियार बनाते हैं, जो भी पिस्तौल बंदूक हथियार मशीनें पुर्जे वगैरह बनाते हैं, वो जो होते हैं गन मेटल्स होते हैं। और ये किससे बनते हैं, गन मेटल नामक जो है एलॉय से बनते हैं। क्लियर है? चलिए, ये मिश्र धातु है, ये भी चीज ध्यान रखना। मिश्र धातु किसे कहते हैं? एलॉय। दो या दो से धातुओं से जब बन के मिलता है, बन के, तो उसे मिश्र धातु कहा जाता है, ये ध्यान रखना है आपको। फूड कैंस, ये BPSC TRE 2.0 का क्वेश्चन है, साइंस पीआरटी का पूछा हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। अभी जो क्वेश्चन पेपर हुआ था उसका है 14 तारीख को। Food cans are coated with, भाई खाने के डिब्बे पर जस्ते के बजाय टीन का, ठीक है, जस्ता, मैं दूसरा कलर ले लेता हूं आपके लिए, जस्ता मतलब जिंक के बजाय जो है टीन की परत चढ़ाई जाती है, टिन की परत चढ़ाई जाती है। अब बताइए क्यों? जिंक is more costlier, ज्यादा महंगा है यार, ऑफकोर्स है जिंक थोड़ा महंगा है। Zinc has higher melting point, बहुत ज्यादा जो है ना उसका मेल्टिंग पॉइंट है, ज्यादा अधिक गलनांक है, इस वजह से zinc is more reactive than tin, tin से बहुत ज्यादा जो है ना रिएक्टिव है इस वजह से, या एक से अधिक या फिर कोई भी नहीं। बताइए जल्दी से कमेंट करके मुझे सभी लोग सही आंसर बताएंगे। आपने अक्सर देखा होगा एक प्रोसेस हमने बात की थी गैल्वनीकरण, गैल्वनाइजेशन, गैल्वनाइजेशन। अब ये गैल्वनाइजेशन की प्रक्रिया क्या होती है? जब भी हम किसी लोहे पे, फेरस मतलब लोहे पे, आयरन पे, आयरन के ऊपर जो है हम जिंक की कोटिंग करेंगे तो इसको कहते हैं हम लोग गैल्वनाइजेशन, ठीक है, ये प्रक्रिया होती है। बट यहां पे क्या कर रहे हैं हम लोग, जिंक का इस्तेमाल नहीं कर रहे, हम लोग टिन का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो क्यों कर रहे हैं, जल्दी से आंसर बताओ मुझे कमेंट करके, क्या रीजन हो सकता है? जी हाँ, आप लोग सही बोल रहे हो, लोहा जो है हम लोग जिंक की कोटिंग सिर्फ रस्टिंग से बचाने के लिए करते हैं, रस्टिंग मतलब जंग लगने से बचाने के लिए करते हैं, ठीक है, क्योंकि हमें जंग लगना, ठीक है चलो भाई जंग नहीं लगे, बाहर में हम लोग यूज कर सकते हैं लोहे को, ठीक है। बट यहाँ पे खाने की जब बात आती है तो हम लोग टिन का इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि जिंक जो है रिएक्टिविटी टेबल में ज्यादा जो ऊपर है, मतलब ज्यादा प्रतिक्रियाशील है, इसी वजह से हम लोग क्या करते हैं, हमेशा टिन का इस्तेमाल करते हैं कोटिंग करने के लिए। टिन की कोटिंग हम हमेशा करते हैं, याद है आपको, टिन कोटिंग की जाती है। आपके जो खाने के डब्बे होते हैं उसके ऊपर जो है टिन कोटिंग होती है, हल्दीराम से या फिर जो भी आपके घर में, आपके घर के पास फेमस जो है, अ, मिठाई वाला होगा, उसको जो है ना टिन वाले डब्बे में देता है आपको, ये ध्यान रखना है। इसी वजह से ये यूज किया जाता है। सी देखिए मोर रिएक्टिव होता है, बहुत ज्यादा जो है अभिक्रियाशील होता है, अधिक होता है, इसी वजह से हम लोग जिंक का इस्तेमाल नहीं करते। अब क्या होगा, फूड को पॉइजनस, अगर मैं जिंक का इस्तेमाल करूंगा तो क्या होगा, भोजन को जो है ना वो क्या करेगा पता है, जहरीला बना देगा, भोजन को जहरीला पॉइजनस बना देगा अगर आप जो है, अ, जिंक का इस्तेमाल करना शुरू कर दोगे। क्लियर है? चलिए ये तो टेबल हमने देख लिया था कि क्या है जिंक के अंदर क्या होता है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं हम। तो हियरिंग रेंज, मनुष्य जो सुन सकता है, ह्यूमन हियरिंग रेंज, हमारे कान जो सुन सकते हैं। देखो बहुत से लोग होते हैं जो नहीं भी बोला तो भी सुन लेते हैं। मानव कान का श्रवण परास क्या है बताइए? 20 से 20,000 हर्ट्ज है, 20,000 हर्ट्ज से कम है, मोर देन 20,000 हर्ट्ज या फिर more than one of the above या फिर कोई भी नहीं। ये BPSC TRE का क्वेश्चन है, ये नाइन्थ और टेंथ में पूछा गया, पीआरटी का है शायद से, ये पीआरटी का क्वेश्चन है साइंस का, ठीक है, पूछा हुआ क्वेश्चन है आपका, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। बताइए, बहुत से लोग ना बिना कहे भी सुन लेते हैं, समझ लेते हैं। हालांकि अब मुझे बताओ कि एक्चुअल में ह्यूमन रेंज क्या है। जिन लोगों की फ्रीक्वेंसी मैच करती है ना, उनको ये फ्रीक्वेंसी की जरूरत नहीं होती है, वो बिना ही कुछ कहे आंखों के इशारों से समझ लेते हैं।
चलिए बहुत बढ़िया, सभी के आंसर्स ए आ रहे हैं। 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज आपका आंसर करेक्ट है, बिल्कुल। इसे क्या कहते हैं, 20,000 से 20,000 हर्ट्ज जो है ये ह्यूमन हियरिंग रेंज है, ये हियरिंग रेंज कही जाती है, क्योंकि इसके ऊपर की फ्रीक्वेंसी साउंड हम लोग नहीं सुन सकते, क्योंकि वो अल्ट्रासोनिक होता है, वो चमगादड़ वगैरह जो है वो लोग सुन सकते हैं। हमारे कान की क्षमता ही इतनी है कि हम 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज तक सुन सकते हैं, चमगादड़ों को ज़्यादा सुन सकते हैं। और अगर इसके नीचे है, लेट सपोज अगर इसके 20,000 हर्ट्ज से अगर नीचे है तो क्या होता है, 20,000 हर्ट्ज से उसको इंफ्रासाउंड कहा जाता है। उसको क्या कहा जाता है, इंफ्रासाउंड, जो कि जैसे हत्ती वगैरह होते हैं वो सुन सकते हैं, ह्यूमंस वगैरह जो है यहाँ पे 20 से 20,000 हर्ट्ज तक सुन सकते हैं ह्यूमन हियरिंग रेंज। और 20,000 के ऊपर के अल्ट्रासोनिक जो साउंड होते हैं, अल्ट्रासोनिक साउंड हम लोग इक्विपमेंट्स यूज करते हैं, सोनार वगैरह जो अल्ट्रासोनिक साउंड के द्वारा जो है हमें नेविगेट करते हैं, हमें कितनी गहराई है समुंदर के अंदर वो बताते हैं शिप्स में। तो ये जो है अलग अलग साउंड्स है, अल्ट्रासाउंड है, इंफ्रासाउंड है और हमारा जो है ह्यूमन हियरिंग साउंड है। क्लियर है सभी को? चलिए बहुत बढ़िया, अब आगे बढ़ते हैं हम लोग। एनिमल्स, डॉग्स वगैरह जो है ना, ये जो डॉल्फिन्स होती है अल्ट्रासाउंड सुनते हैं, ये भी एक इंपॉर्टेंट है कि डॉग्स है, वेल्स है, बैट्स है, ये क्या करते हैं अल्ट्रासाउंड भी सुनते हैं, इनका जो है ना उनकी क्षमता बहुत ज्यादा होती है। क्लियर है सभी को? चलिए अब बताइए, एक बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है यार ये वाला, ये क्वेश्चन आपका सभी के आंसर मुझे सही चाहिए। बताइए, which one of the following is not correct about graphite. अब ग्रेफाइट के बारे में जो है निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है, आपको ये बताना है। It is an allotrope of carbon, ये एक अपरूप है, कार्बन का एक अपरूप है, या फिर graphite has a high melting point, बहुत ज्यादा उसका जो है ना मेल्टिंग पॉइंट है। इसका टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर, एक स्ट्रक्चर होता है टेट्राहेड्रल वाला, हम लोग देखेंगे उसको भी, वो क्या ये गलत है। Graphite is insoluble in water and organic solvents. देखिए आपकी पेंसिल वगैरह जो होती है, आपने बचपन से जो आप पेंसिल से लिखते होंगे, आप तो पेन यूज करते हो, बच्चे जो पेंसिल लीड जो कुछ लोग खाते भी थे वो, या फिर आपका जो ये पूरा ग्रेफाइट होता है, ठीक है। तो इसमें से कौन सी जो चीज है वो करेक्ट नहीं है पूछ रहा है नॉट. सबसे पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि आपको क्वेश्चन सही से पढ़ना है, उसके बाद आपको सोल्यूशन लगाना है। भले ही एक मिनट जो है आप ये समझो कि भाई पूछा क्या है, हाँ पूछा है या ना पूछा है, ठीक है। यहाँ पे ना पूछा है तो सिंपल है, हमें नहीं है बताना है। अलोट्रोप है कार्बन। अब अलोट्रोप क्या होता है, सबसे पहला क्वेश्चन तो ये अपरूप क्या होता है। एक सिंपल सा एग्जांपल मैं देता हूं अलोट्रोप का क्या होता है। देखो सुबह सुबह उठे आप, एकदम मैंने बार बार दिया एग्जाम्पल बट एक बार फिर दे देता हूं कि भाई आप सुबह उठे, किसी लड़की का एग्जाम्पल ले लेते, सुबह उठे आप लोग, एकदम चेहरा देखा आपने लड़की का, यार वो तो बहुत खतरनाक दिखती है, बट जैसे ही वो मेकअप करके किसी शादी में जाती है या फिर किसी फ्रेंड के पार्टी में जाती है तो वो एकदम ही खूबसूरत दिखती है, तो आपको पसंद आ जाती है। तो वही देखो अल्टीमेटली उसकी केमिकल प्रॉपर्टीज, जो शरीर के अंदर की प्रॉपर्टीज है वो तो बंदी वही है, उसका नेचर स्वभाव वही है, बट उसने क्या किया, उसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज में चेंज कर लिया, मतलब भौतिक गुणों में चेंज कर लिया, मेकअप लगा लिया, आईलाइनर लगा लिया, लिपस्टिक लगा लिया, कानों में बालियां पहन ली उसने, है ना, नेकलेस पहन लिया, तो वो और सुंदर लगने लगी। तो ये जो है कि भाई जहां फिजिकल प्रॉपर्टीज बदल जाती है बट अंदर की केमिकल यानी कि रासायनिक गुण वैसे के वैसे होते हैं, तो ऐसे जो चीजें, ऐसे जो पदार्थ होते हैं उनको एलोट्रोप्स कहते हैं। ऐसी जो चीजें होती है उसको एलोट्रोप यानी भी अपरूप कहा जाता है। अब कार्बन के कुछ अपरूप है, हमने देखा था फास्फोरस के कुछ अपरूप होते हैं, क्लियर है। तो ये इंपॉर्टेंट है एलोट्रोप के बारे में। तो अब एलोट्रोप, कार्बन का एलोट्रोप है ये, जी हाँ, ये एलोट्रोप कार्बन का है। ग्रेफाइट जो है एक एलोट्रोप है कार्बन का। ग्रेफाइट का बहुत ज्यादा मेल्टिंग पॉइंट, जी हाँ, इसको आप मेल्ट करके देखोगे बहुत ही ज्यादा इसका मेल्टिंग पॉइंट भी होता है, क्लियर है। तो ये भी पॉइंट सही है। It has a tetrahedral structure, ये देखते हैं क्या है, तो एक बार मुझे भी नहीं पता, एक बार देख लेंगे। चलो आपको समझाते समझाते मैं बताऊंगा, मुझे पता है सारी चीजें। Graphite is insoluble in water, बिल्कुल आप पेंसिल को एक काम करो डाल दो पानी के अंदर में, चूरा करके डाल देना आप पानी में, इनसोल्यूबल ही रहेगा। ऑर्गेनिक सॉल्वेंट भी रहेगा, यानी कि ऑर्गेनिक मतलब C S three C O H, vinegar में डालो आप, आप एसिटिक एसिड में डालो, किसी में भी डालो, वो इनसोल्यूबल रहेगी। तीनों चीजें सही है। तो मतलब मुझे समझ में आ रहा है, मैं ऑप्शन एलिमिनेशन वाली टेक्निक आपको बता रहा हूं, ठीक है। ऑप्शन एलिमिनेशन टेक्निक बहुत इंपॉर्टेंट है, मुझे तो नहीं पता था, समझ लो। मैंने देखा कि ये तीन चीज अगर सही है तो ऑफकोर्स गलत पूछा है तो भाई ये वाली चीज गलत होगी ना, अगर ये तीन सही है तो ये गलत होगा, तो मतलब ये वाला पॉइंट गलत है, ये इंपॉर्टेंट आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो मैंने ऑप्शन एलिमिनेशन टेक्निक से इसको हटा दिया, तो इसका आंसर जो सही है वो सी है। क्लियर है सभी को? क्लियर है। अब टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर कुछ ऐसा कुछ स्ट्रक्चर होता है, उसका टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर नहीं होता है, हेक्सागोनल स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। हेक्सागोनल, देखिए हेक्सागोन के फॉर्म में, देखिए हेक्सागोन, हेक्सागोन मतलब सिक्स, एक दो तीन चार पांच छह, हेक्सा मतलब ही सिक्स होता है, तो हेक्सागोनल स्ट्रक्चर होता है इसका। और इसका जो गलनांक है करीबन।